नमस्कार साथियों, मैं राहुल शर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Rojgar with ankit पर। दोस्तों सभी को नमस्कार, गुड इवनिंग, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आ जाइए, सभी का स्वागत है। सभी लोग जल्दी से जल्दी क्लास से जुड़ेंगे। बहुत ही शानदार और इंटरेस्टिंग चैप्टर आपके सामने है, बिल्कुल शानदार तरीके से इसका आगाज करते हैं। चैप्टर है हमारे पास आज पासा, डाइस। और डाइस से मैं आपको बता दूं कि एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। प्रीवियस ईयर उठाओगे यूपी कांस्टेबल, यूपी एसआई, तो आप देखोगे उनमें भी है ना भरपूर क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो सभी का स्वागत है। आसान भी है थोड़ा सा चैप्टर, कुछ दो चार टाइप इसकी ऐसी हैं जो थोड़ा सा परेशान करती हैं, तो सबसे लास्ट में उन टाइपों को मैंने रखा है। और हर टाइप का क्वेश्चन, टोटल क्वेश्चनों की संख्या जो होने वाली है वो आज पचास होने वाली है। कुल प्रश्नों की संख्या होगी पचास। तो पचास क्वेश्चन शुरुआत कर रहे हो तो पचासवें क्वेश्चन तक रुके रहना, पूरा डाइस चैप्टर आपका फिनिश हो जाएगा। ठीक है, तो जल्दी से सभी लोग क्लास को शेयर करेंगे। सभी का स्वागत है बिल्कुल शानदार तरीके से। नमस्कार भैया। चलो रोहित, अरुण, लकी, काजल, अभिषेक, सोनू कुमार, सुनील भैया, स्वागत है, सभी का स्वागत है। सभी लोग जल्दी से जल्दी क्लास से जुड़ेंगे। आ जाओ स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर को, डाइस को। सबसे पहली टाइप जहां आपको डाइस की केवल एक स्टेज दी दिखाई देगी और उस स्टेज के अकॉर्डिंग ही आपको अपोजिट निकालने होंगे। तो पहचान करो क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। एक पांच तीन इसमें लिखा हुआ है, तो ऐसा क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आता है तो आप चेक करते हो ये डाइस जो है वो नॉर्मल डाइस है या स्टैंडर्ड डाइस है, साधारण पासा है या मानक पासा है, ये हमको चेक करना होता है। और साधारण पासे और मानक पासे की कंडीशन क्या होती है, अगर अगर पड़ोसियों का योग कहीं पर सात बन गया, पांच और एक छह हो गया, इधर एक और तीन करूंगा तो ये चार बनेगा इधर, है ना, तीन और पांच को अगर मैं जोड़ता हूं तो ये आठ बनेगा इधर। तो हमने देखा अगर पड़ोसियों का योग कहीं पर भी, पड़ोसियों का योग कहीं पर भी अगर सात बन गया तो वो होता है हमारा साधारण पासा। अगर पड़ोसी का योग सात नहीं है तो फिर विपरीत का योग सात होगा, और विपरीत का योग सात है तो वो होता है मानक पासा। यहां पर कहीं भी सेवन नहीं बना, one plus five not equal to seven, not equal to seven, ठीक है। वन प्लस का three not equal to seven, three plus का five not equal to seven. इसका अर्थ है ये है आपका मानक पासा अर्थात स्टैंडर्ड डाइस। मानक पासा है और मानक पासे की कंडीशन क्या कहती है, वन का अपोजिट सिक्स होता है, टू का अपोजिट फाइव होता है और थ्री का अपोजिट फोर होता है।
तो पूछा गया था आपसे वन के अपोजिट फेस पर कौन सा नंबर होगा। वन के अपोजिट फेस पर होने वाला नंबर कौन सा है? वन के अपोजिट फेस पर आने वाला है सिक्स। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट होगा। ये आपका अत्यंत शानदार जवाब, बिल्कुल सही, बिल्कुल शानदार, बहुत बेहतरीन। बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। अगला क्वेश्चन ये रहा जी आपके सामने। यहां भी इसी प्रकार से चेक करना है। टू प्लस थ्री आप देखोगे जोड़कर तो कितना बनेगा, फाइव बनेगा। थ्री प्लस फोर करोगे तो सेवन बन गया। अब सेवन बन गया तो इसका अर्थ है ये कैसा पासा होगा, three plus four is equal to seven. Seven बन गया तो ये सिंपल डाइस होगा, साधारण पासा होगा, साधारण साधारण पासा, सिंपल डाइस होने वाला है, सिंपल डाइस। और सिंपल डाइस में आपको बस पहचानना है, क्या पहचानना है, किसके अपोजिट, थ्री के अपोजिट आपसे पूछा गया है। थ्री के अपोजिट पूछा गया है तो मेरी बात सुन लेना, थ्री का अगर अपोजिट निकालना है तो ये दो तो आंसर नहीं हो सकता क्योंकि ये इसका पड़ोसी है, ना ये चार आंसर हो सकता क्योंकि ये इसका पड़ोसी है। तो ती, आ, तीन के जो पड़ोसी हैं वो दो और चार हैं, ये इसके दोस्त हैं, ये इसके दोस्त हैं, ये इसके पड़ोस अपोजिट नहीं हो सकते। तो वन हो सकता है, फाइव हो सकता है, सिक्स हो सकता है। तो जो बचे हुए नंबर है वन या फाइव या सिक्स, जो बचे हुए नंबर हैं वो इसके अपोजिट होंगे। Option number D, option number D. Next, अगला प्रश्न आपके सामने, इसका जवाब देंगे आप लोग फटाफट से, दस सेकंड मात्र में, दस सेकंड मात्र में आंसर चाहिए, बताइए जल्दी से। एक पासे के निकटवर्ती फलकों पर घड़ी की सुइयों की चलने की दिशा में क्रम से क्रम से ए बी सी डी लिखा गया है। घड़ी की चलने की सुई की दिशा में, यानी कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, कुछ ऐसे आप बना सकते हो, one two three four, clockwise direction में ए बी सी और डी इस प्रकार से लिखा हुआ है। ई और एफ क्रम से ऊपर और नीचे लिखे हुए हैं, ई और एफ क्रम से ऊपर और नीचे, ई ऊपर और एफ को आप नीचे यहां रख लीजिए, क्या इधर रख लीजिए, मर्जी आपके, जहां आपको उचित लगे। ई और एफ क्रम से ऊपर नीचे है, ठीक है। तो ओपन डाइस की कंडीशन बनकर आती है यहां पर। वो कह रहा है इस पासे में ऊपरी फलक पर जब सी हो तो उसके निचले फलक पर क्या होगा, अर्थात आपसे पूछा गया है सी के अपोजिट फेस पर क्या होगा। आप सभी लोग जानते हो, अगर यहां से आपको सी का अपोजिट निकालना है तो एक कॉलम छोड़कर चलना पड़ेगा, और एक कॉलम छोड़कर जाओगे तो सी के अपोजिट पर क्या हो जाएगा, A. Option number first, option number first हमारा बिल्कुल राइट। नेक्स्ट पर आ जाइए।
अब आते हैं जहां आपको डाइस की दो स्टेज दिखाई देंगी, डाइस की दो स्थिति आपको दिखाई देंगी। उनमें करने का तरीका क्या है? करने का तरीका है या तो एक नंबर कॉमन मिलेगा या दो नंबर कॉमन मिलेंगे। पहले सबसे पहले जल्दी से क्लास को सभी लोग फटाफट से शेयर कर दो। पचास क्वेश्चन होने वाले हैं, शुरुआत अगर करी है तो लास्ट तक रुकना, पूरा डाइस चैप्टर फिनिश हो जाएगा, हर टाइप का क्वेश्चन, हर टाइप का क्वेश्चन आपका फिनिश हो जाएगा। ठीक है, चलो तो जल्दी से सभी लोग क्लास को शेयर कर दो फटाफट से। फाइव सिक्स और थ्री, फाइव सिक्स और थ्री, और उधर दिया है फाइव वन सिक्स। तो आपको करना क्या है, कॉमन ढूंढना है दोनों में, और दोनों में कॉमन क्या नजर आ रहा है, इधर फाइव है और इधर भी फाइव है, और क्या है साथ की साथ सिक्स भी हमको कॉमन नजर आ रहा है। जब दो नंबर कॉमन मिल चुके हैं, दो नंबर कॉमन मिल चुके हैं, तो बचा हुआ नंबर एक दूसरे का अपोजिट होता है। बचा हुआ नंबर एक दूसरे का क्या होता है, अपोजिट। तो यहां थ्री का अपोजिट जो होगा वो थ्री का अपोजिट वन होगा, ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न ये रहा। दोनों डाइस को कंपेयर करो, पहचानो दोनों डाइस में क्या नंबर आपको कॉमन नजर आ रहा है, और आपसे अपोजिट में पूछा गया है किसके, चार बिंदु वाले फलक के विपरीत पर क्या होगा। फोर के अपोजिट आपसे पूछा गया है कि फोर के अपोजिट फेस पर कौन सा नंबर आएगा, जल्दी से बताओ। ये कौन है, रोकना, ऊपर दिखाना। अनीता यादव, सर जी डीपी में चार क्लास में हुआ था, यहां एक क्लास में खत्म। बेटा पचास क्वेश्चन है, प्रैक्टिस सेट नाम दिया गया है, है ना, प्रैक्टिस सेट है, तो मैं केवल आपको क्वेश्चंस करा रहा हूं और आपको प्रैक्टिस करनी है। वो चैप्टर वाइज पढ़ा रहा हूं तो फिर सारी चीजें मुझे बेसिक से समझानी होती हैं। अब यहां क्या है, यहां प्रैक्टिस सेट है तो क्वेश्चन आपके सामने, आपको सॉल्व करना है बस, ठीक है ना। सीख तो आप चुके हो इन सभी चीजों को। चलो जी देखो जरा फटाफट से, यहां क्या है कि इन दोनों में कॉमन क्या नजर आ रहा है, फोर नजर आ रहा है, इधर भी है फोर और उधर साइड में भी है फोर। ध्यान से देखो, इधर भी है और इधर भी है। डाइस को क्या करते हो, क्लॉकवाइज में रोटेट करते हो, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में क्या करते हैं, रोटेट करते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो फोर के बाद यहां से लिखोगे फोर, फोर के बाद सिक्स और सिक्स के बाद इधर लिखा हुआ है फाइव। ऐसा ही उसमें लिखोगे फोर, फोर के बाद क्या दिया है वन और वन के बाद दिया है टू। तो फाइव का अपोजिट टू हो गया, सिक्स का अपोजिट वन हो गया, फोर का अपोजिट एक नंबर बचा हुआ है क्या, थ्री बचा हुआ है, थ्री। तो आपका आंसर क्या होगा, चार बिंदु वाले के अपोजिट फेस पर कितने बिंदु होंगे, चार के अपोजिट पर तीन होने वाले हैं, option number B. Option number B आपका बिल्कुल शानदार। नेक्स्ट अगला प्रश्न आपके सामने, सीन टू लगा देना भाई इस पर। अगला प्रश्न आपके सामने है, देखो कलर के ऊपर भी क्वेश्चन आपको इस तरीके से मिल सकता है जिसमें आपको कलर लिखे मिलेंगे, उनका थोड़ा सा ध्यान रखना।
जल्दी से बताओ, आंसर बताओ फटाफट से, तुरंत। दो दो चार चार सेकंड के क्वेश्चन है ये, शुरुआत वाली टाइप वाले। तो येलो रंग के विपरीत पर क्या होगा? येलो के अपोजिट बताना है, येलो के अपोजिट जो येलो रंग के विपरीत फलक पर होगा, येलो के अपोजिट बताना है। तो बेटा दोनों को आप आपस में कंपेयर करोगे, येलो और इसमें कॉमन क्या है, देखो एक तो ब्लू कॉमन नजर आ रहा है और एक व्हाइट कॉमन नजर आ रहा है, ब्लू और व्हाइट, तो बचा हुआ नंबर एक बचा हुआ नंबर या लेटर या वर्ड एक दूसरे का अपोजिट होगा। तो यहां येलो के अपोजिट पर होने वाला है ग्रीन, ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल शानदार। नेक्स्ट, यहां 12 के अपोजिट आपको बताना है, 12 के अपोजिट पर क्या होने वाला है। कोशिश करो, देखो, परखो, आंसर बताओ। 12 के विपरीत पर क्या होगा? दोनों में चेक करो, इधर 15 और 16 नजर आ रहा है, इधर 15 और 16 नजर आ रहा है। 12 का अपोजिट इधर होने वाला है 14, option number first, option number first. Next, ये सभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे हैं जितने भी मैं यहां पर लेकर आया हूं। Bat ant fog, bat dog ant दिया गया है, उसने बोला है कि ant bag cat dog egg fog, ये सब कुछ लिखा हुआ है। तो आपसे पूछा है डॉग का अपोजिट, दोनों में कॉमन चेक करोगे, आंट और बैट इधर भी दिख रहा दिखाई दे रहा है, आंट और बैट इधर भी दिखाई दे रहा है, तो बचा हुआ बचा हुआ एक दूसरे का अपोजिट होगा। तो यहां से डॉग और फॉग आपस में अपोजिट होंगे, ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर चार। नेक्स्ट, अगला प्रश्न आपके सामने, जहां आपको डाइस की तीन स्टेज नजर आएंगी, तीन स्टेज दिखाई दे रही है, देखो परखो आंसर बताओ, चेक करिए जल्दी से क्या आंसर आपका होने वाला है, बताओ फटाफट से। ये कौन रो रहा है भाई, क्या दिक्कत आ गई? गुरुजी अर्थमेटिकल रीजनिंग कब करवाओगे? बेटा करा दूंगा, चिंता मत करो, सारे चैप्टर कराने हैं, चिंता मत करो। चालीस चैप्टर हो जाएंगे, पैंतालीस चैप्टर हो जाएंगे, पचास हो जाएंगे, कराऊंगा सारे, निश्चिंत रहिए, निश्चिंत रहिए। आपको देखना है एट द रेट के अपोजिट, दोनों डाइस को आप आपस में कंपेयर करोगे फर्स्ट और सेकंड को, तो दोनों में कुछ कॉमन नजर आ रहा है। ये मुझे हैज कॉमन नजर आ रहा है, इधर भी और इधर भी, दोनों में। तो डाइस को क्लॉकवाइज में रोटेट कर दोगे, डाइस को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आप घुमा दोगे, तो यहां से आप देखोगे हैज, हैज आया, फिर आया प्रतिशत, और प्रतिशत के बाद आया ये वाला सर्कल। उधर चलूंगा, हैज के नीचे हैज लिखा जाएगा, और इधर आया हुआ है हमारा क्या, एंड आया हुआ है, एंड लिख दूंगा। उधर आया हुआ है एट द रेट। तो पूछा किसके अपोजिट गया था, एट द रेट वाले के अपोजिट पर क्या होगा, एट द रेट वाले पर ओ होने वाला है, ऑप्शन नंबर तीन, तीसरा ऑप्शन सभी का शानदार। मैं कह रहा हूं पचास क्वेश्चन है तो पचास क्वेश्चनों में से आपके पैंतालीस क्वेश्चन राइट होने चाहिए आज। लास्ट में चार पांच क्वेश्चन ऐसे हैं जो एक्स्ट्रा टाइप है, हालांकि पूछी कम जाती है वो एग्जाम में, लेकिन करानी है ना, मेरी जिम्मेदारी बनती है कि वो टाइप भी आपको आ जानी चाहिए। ठीक है, तो देखते हैं पचास में से आज आपका कितना स्कोर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा जी, देखो परखो आंसर बताओ। यहां आपको बताना है एक के अपोजिट पर क्या होगा, वन के अपोजिट फेस पर क्या होने वाला है। और आपका जो प्रहार सीरीज है, मेरी रीजनिंग की जो क्लास है वो मंडे टू फ्राइडे रहेगी। उसमें जो सैटरडे में क्लास आपकी सैटरडे स्पेशल जो चलती है, पचपन क्वेश्चनों वाला जो प्रैक्टिस सेट होता है, वो सैटरडे स्पेशल में चलता रहेगा, है ना। जो आपका सैटरडे स्पेशल में चलता है वो आपका चलता रहेगा पचपन क्वेश्चनों वाला, क्योंकि बहुत से बच्चों ने मुझसे बोला था, कमेंट भी किया था कि सर ये बंद मत करना, ये चलते रहने देना, ठीक है ना। तो आपकी बात को मानते हुए ये सैटरडे स्पेशल आपके लिए पचपन क्वेश्चनों का जो प्रैक्टिस सेट है वो चलता रहेगा। कल आपको पचपन क्वेश्चन मिलेंगे practice set mix total reasoning के, ठीक है ना। चलो जी, यहां पर देखो आपका आंसर क्या आया। क्या करोगे, दोनों को कंपेयर करोगे, चार तीन दो, चार दो कॉमन नजर आ रहा है, ऐसा ढूंढो जिसमें एक नंबर कॉमन नजर आ रहा हो। तो फर्स्ट और लास्ट के साथ जा सकता हूं, फर्स्ट और लास्ट के साथ फोर कॉमन है, फोर टू थ्री कर दूंगा, इधर फोर कॉमन है, फोर वन फाइव कर दोगे आप। फर्स्ट और लास्ट के साथ जाऊंगा तो चार दो और तीन आप ऐसे लिखोगे, वहां से चलोगे तो चार एक और पांच इस तरीके से लिखोगे। तो फाइव का अपोजिट थ्री, टू का अपोजिट वन, फोर का अपोजिट एक नंबर बचा हुआ है क्या, सिक्स। पूछा गया था एक के अपोजिट पर क्या होगा, वन के अपोजिट पर होने वाला है टू। ऑप्शन नंबर चार आपका बिल्कुल राइट है, ऑप्शन नंबर फोर। बहुत शानदार, बहुत ही सुंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह चेक करो, आंसर बताओ। पंद्रह बीस सेकंड आपके लिए, उसके तुरंत बाद उसका सॉल्यूशन। रोकना रोकना, ऊपर दिखाना। हाँ ये कौन परेशान है भाई, ऊपर दिखाओ, ऊपर।
पचपन क्वेश्चन का टाइम क्या होगा भैया? बेटा यही है टाइम तो अपना चार बजे का ही है, फिक्स है टाइम तो, टाइम में कोई चेंजेस नहीं है। पचपन क्वेश्चन वाली आपकी सैटरडे को होती है, सैटरडे स्पेशल, ठीक है, वो पहले से ही चल रही है, उसमें काफी प्रैक्टिस सेट हो चुके हैं, वो आपका चलता रहेगा, है ना। पूरे वीक में आप चैप्टर वाइज पढ़ रहे हो मंडे टू फ्राइडे, और सैटरडे में उसका फिर प्रैक्टिस सेट यानी कि पचपन क्वेश्चन आपके मिक्स रीजनिंग के, टोटल रीजनिंग के। यहां कॉमन ढूंढो, फर्स्ट और सेकंड में फोर मुझे कॉमन नजर आ रहा है, तो बस तो इसी से रोटेट कर दूंगा इस तरीके से, four three five four one six four one six, उधर लिखोगे फोर थ्री फाइव। किसका अपोजिट पूछा गया था? फाइव का अपोजिट पूछा गया है, फाइव का अपोजिट ये रहा भैया सिक्स, ऑप्शन नंबर चार, ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल राइट। नेक्स्ट, ये क्या कह रहा है? नीचे एक पासे की तीन अवस्थाएं दर्शाई, तीन कहाँ है? यहां तो दो ही है। ई तथा आर युक्त वाले फलकों पे विपरीत पर क्या आएगा? ई तथा आर के विपरीत पर क्या आएगा? तीसरा डाइस खा गया क्या टाइपिस्ट हमारा? चलो देखते हैं, दोनों में कॉमन ढूंढोगे, क्या कॉमन नजर आ रहा है आपको? आपको कॉमन नजर आ रहा है परसेंटेज, प्रतिशत। तो आप डाइस को ऐसे घुमाओगे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, प्रतिशत इसमें भी और प्रतिशत इसमें भी। बस तो क्वेश्चन का आंसर बता दो, आपका आंसर क्या है? क्वेश्चन का आंसर बताइए, आपका क्या आंसर आ रहा है? प्रहार सीरीज संडे, संडे नहीं चलेगा बेटा, मंडे टू सैटरडे रहेगी, है ना। और सैटरडे में मैंने आपको बता दिया, मेरी जो सैटरडे स्पेशल चलती है क्लास, पचपन क्वेश्चनों का प्रैक्टिस सेट होता है, वो सैटरडे में रहेगा। संडे में आपका एप्लीकेशन पर मॉक टेस्ट होता है, वो आपको देना बहुत अत्यंत आवश्यक है, वो आपके लिए बहुत जरूरी है। संडे मॉक टेस्ट हर एक सिंगल बंदा जरूर लगाएगा अवश्य, है ना, आपके लिए बहुत बेनिफिट होता है। प्रतिशत, प्रतिशत के बाद देखोगे डॉलर दिया गया है और फिर आर दिया गया है, इधर से चलोगे यहां प्रतिशत है और फिर ई है और फिर इधर पी दिया गया है। तो उसने बोला था ई और आर के अपोजिट पर बताओ, तो ई के अपोजिट पर तो डॉलर आ गया, देखो ई का अपोजिट पूछा था तो डॉलर आ गया, और आर का पूछा था तो आर का पी आ गया। तो जिस ऑप्शन में डॉलर और पी लिखा मिलेगा वो आपका आंसर होगा। डॉलर और पी लिखा हुआ मिला है ऑप्शन नंबर बी पर। ये मत कर देना गुरुजी इसमें पी और डॉलर इसमें भी तो लिख रहा है, इसको क्यों नहीं लगा रहे आप? क्रम से बोला है, क्रम से, तो पहले ई का ही अपोजिट लिखोगे और ई का अपोजिट जो आ रहा था वो हमारा डॉलर आ रहा था तो उसी को पहले लिखूंगा। आर का अपोजिट पी आ रहा था तो पी को बाद में लिखूंगा। ये गलती मत कर देना कभी, पी को शुरुआत में रख दो और डॉलर को बाद में रख दो। हो सकता है एग्जामिनर इस ऑप्शन को ऊपर रख दे आपके लिए, ठीक है ना, वो गलती मत करना। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट पर आ जाओ, T Q S U R T S P U, देखो परखो आंसर बताओ। ये कौन है भाई, रोकना भाई, क्या परेशानी आ रही है?
इनको टाइम आउट करो, राहुल सर का गंजा गांधी टाइम आउट करो इसको, ऊपर दिखाओ ये कौन है। और ग्यारह गलत है, चलो मैं इसको देख रहा हूं। बेटा मुझे ये बताओ, आप कोई कम आंसर नहीं दे रहा या कोई तुक्का मार रहा है तो आपको उसका देखना है या अपना देखना है? आगे से अगर कमेंट आया ना दूसरों पर टिप्पणी करोगे तो टाइम आउट कर दिए जाओगे, टाइम आउट थोड़ी ब्लॉक ही कर दिए जाओगे फिर तो। ग्यारह नंबर में, हाँ बेटा क्या दिक्कत लगी आपको? ग्यारह नंबर में क्या दिक्कत लगी? फाइव के अपोजिट पर पूछा गया था, फाइव के अपोजिट पर क्या दिक्कत आ रही है फाइव के अपोजिट में आपको? फाइव को दर्शाने वाले फलक के विपरीत पर होगा, इन दोनों को मिलाकर करोगे, इन दोनों में क्या कॉमन है? चार और तीन इसमें है, चार और तीन इसमें है, तो फाइव का अपोजिट ये वाला सिक्स हो जाएगा। कहां आपको समस्या आई बताओ मुझे, कहां समस्या आई? ठीक है ना, वो ठीक है। ये देखो, देखो T Q S R T U P S U, पहचानो कौन सा अक्षर किसके क्यू के अपोजिट पर। फर्स्ट और सेकंड को लेकर कर सकते हैं, बिल्कुल। टी कॉमन है तो इसी से घुमा लो इसको, टी कॉमन है इसी से चले जाओ। तो आप यहां देखोगे टी आ रहा है, एस आ रहा है, क्यू आ रहा है। इधर लिखोगे टी आ रहा है, टी के बाद आर आ रहा है, फिर यू आ रहा है, तो क्यू का अपोजिट क्या हो जाएगा? क्यू का अपोजिट हो जाएगा यू, क्यू का अपोजिट हो जाएगा हमारा यू। नेक्स्ट, अगला प्रश्न आपके सामने, अगला प्रश्न ये रहा जी, चेक करो आंसर बताओ। यहां आपसे पूछा गया है पांच के अपोजिट पर क्या होगा, फाइव के अपोजिट पर क्या होगा, फाइव के अपोजिट पर क्या होगा। फाइव कहीं नजर आ रहा है, कहीं नजर ही नहीं आ रहा है ना। फर्स्ट और सेकंड में देखोगे तो one two four three six one है ना, वन टू फोर और थ्री सिक्स वन, यहीं पर आंसर आ गया। यहीं पर आंसर कैसे आ गया कि आप इन दोनों को साथ लेकर जाओगे, इन दोनों को, क्योंकि इसमें वन कॉमन था और आप देख पा रहे हो टू फोर इधर है, थ्री सिक्स इधर है, ये तो आपस में हो जाएंगे अपोजिट, तो वन के अपोजिट वन तो हो नहीं सकता, एक नंबर बचेगा क्या, फाइव। और यही पूछा गया था फाइव के अपोजिट पर क्या होगा। वन टू फोर इधर लिखोगे वन थ्री और सिक्स, तो वन के अपोजिट पर एक नंबर बचा हुआ है, वो है हमारा फाइव। फाइव ऑप्शन में नहीं दिया गया, लेकिन फाइव का अपोजिट पूछा था तो फाइव का अपोजिट है one, option number B, option number B. Next, alphabet दिए गए हैं, पहचानो। ए से लेकर एफ तक के अल्फाबेट आपको दिए गए हैं। ई वाले फलक के विपरीत फलक पर क्या होगा? ई वाले फलक के विपरीत फलक पर क्या होगा?
देखो जरा, B E F C E F पूछा गया है ई के अपोजिट, तो यहां से आप देखोगे बी ई और एफ, इसमें ई और एफ है, ई और एफ है, तो बी का अपोजिट सी हो जाएगा, ठीक है। आगे देखूंगा इन दोनों को, इसमें सी एफ है, सी एफ है, तो ई का अपोजिट क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। ई का अपोजिट क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। सी और एफ इसमें भी आ रहे हैं, सी और एफ इसमें भी आ रहे हैं, तो ई का अपोजिट क्या बचा, ए बचा। क्या फर्स्ट और थर्ड को लेकर किया जा सकता था, बी ई एफ, उसमें एफ कॉमन है तब भी कर सकते थे। एफ के बाद ई और ई के बाद बी, उधर से लिखते एफ, एफ के बाद ए और ए के बाद इधर लिखते सी, तो ई और ए जो है वो एक दूसरे के अपोजिट हो जाते, ई और ए। यहां भी ई और ए एक दूसरे के अपोजिट फेस पर आ रहे हैं। उसने ई का अपोजिट पूछा था तो ई का अपोजिट ए होगा, option number third. Option number third बिल्कुल राइट है, बिल्कुल शानदार। नेक्स्ट पर आ जाइए, नेक्स्ट पर चेक करो जल्दी से क्या आंसर होगा। वन के अपोजिट फेस पर कौन सा नंबर आएगा, वन के अपोजिट फेस पर कौन सा नंबर आएगा, पहचानो और आंसर बताओ भैया जल्दी से। वन के अपोजिट पर क्या आने वाला है, वन के अपोजिट पर two five six three six four one three four, दोनों को चेक करोगे तो दोनों में क्या कॉमन नजर आ रहा है, ओनली सिक्स नजर आ रहा है। सिक्स से रोटेट करोगे, देखो इतने सारे क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस के लिए लेकर आया हूं, इतने सारे क्वेश्चन, लॉजिक सब में एक है, पैटर्न भी एक है, पचास क्वेश्चन क्यों रखे, ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस हो सके। सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, कोई डी ट्रिपल एस बी का है, कोई आपका वीडियो के एग्जाम का है, कोई आपका यूपी यूपीएसआई के एग्जाम का है, कोई यूपी पुलिस का है, कोई एसएससी के एग्जाम का है, अलग अलग एग्जाम के क्वेश्चन है, ठीक है। तो प्रैक्टिस ज्यादा हो जाए इसी वजह से मैंने 50 क्वेश्चन रखे हैं। Six two five six four three, तो आप देखोगे यहां पर किसके अपोजिट पूछा गया था, वन के अपोजिट, तो आप देखोगे सिक्स टू फाइव लिखा हुआ है, इधर देखोगे तो सिक्स फोर थ्री लिखा हुआ है, तो फाइव का अपोजिट थ्री, टू का अपोजिट फोर, तो सिक्स का अपोजिट एक नंबर बचा हुआ है, क्या, वन। वन आपका आंसर होगा। वन वाले फलक के अपोजिट पर क्या होगा, सिक्स होगा, ऑप्शन नंबर चार। ऑप्शन नंबर चार आपका बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर सत्रह, फटाफट से बताओ इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह फटाफट से बताओ, फिर आगे बढ़ेंगे, जिसमें चार पाइस, चार डाइस आपको मिलेंगे, चार पासे मिलेंगे।
टेक्निकल महोदय प्लीज गुरुजी तक बात पहुंचाना, गुरुजी अब तक जितने टॉपिक हुए हैं उतना ही मिक्स करवा दीजिए कल। नहीं बेटा, कल का तो पचपन क्वेश्चन का टोटल रहेगा, है ना, वो तो फिक्स है, वो तो पचपन का जो है ना वो फिक्स रहेगा। अब ये प्रैक्टिस सेट ही तो है प्रहार सीरीज में, एक चैप्टर में सब कुछ ही तो करा रहा हूं मैं, हर टाइप का क्वेश्चन करा रहा हूं। अब इतनी मेहनत तो आपको भी करनी पड़ेगी, थोड़ी सी मेहनत तो आपको भी करनी पड़ेगी कि खुद से हम प्रैक्टिस कर सकें। और वो प्रैक्टिस कहाँ होगी? आपकी इस मॉक टेस्ट में, रीजनिंग में हो जाएगी, है ना। सैटरडे स्पेशल होता है, संडे में मॉक टेस्ट होता है, वहां पता कर लेना। और फिर बुक से कर सकते हो या प्रीवियस ईयर से कर सकते हो, तो वो तो आपके लिए सबसे बेस्ट ही है, ठीक है। दोनों में कॉमन क्या है? B F D B E C. B common है तो बस तो आगे जाने की आवश्यकता ही नहीं है, क्योंकि दोनों में बी ही कॉमन है, दोनों में बी ही कॉमन है। सी के अपोजिट पर पूछा गया था, सी के अपोजिट सी बीच में है, तो यहां डी बीच में है, तो क्या आ जाएगा? सी का अपोजिट डी आ जाएगा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन एक इस टाइप से स्टेटमेंट रूप में आपसे बोल सकता है, हालांकि बहुत ही आसान सी चीज है, कोई दिक्कत नहीं है। वो कह रहा है कौन सा कथन सही है, हो सकता है ये भी पूछ ले कि कौन सा कथन गलत है, यानी कि कौन सा कथन गलत है, सही नहीं है, ठीक है। देखो जरा, एक तीन दो, एक दो पांच, छह पांच एक, आप अपोजिट निकालोगे, वन और टू इसमें नजर आ रहे हैं, वन और टू इसमें नजर आ रहे हैं। और क्या सेकंड थर्ड को लेकर कर सकते हैं? सेकंड थर्ड में हमारा टू और फाइव नजर आ रहा है, बात नहीं बनेगी। फर्स्ट और लास्ट से कर सकते हैं, वन थ्री टू, और इसमें टू कॉमन नजर आ रहा है, तो फर्स्ट और लास्ट के साथ जा सकते हैं, फर्स्ट और लास्ट के साथ, क्योंकि टू कॉमन है, टू थ्री वन लिख दिया जाएगा, टू कॉमन है तो टू फाइव सिक्स लिख दिया जाएगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, टू थ्री वन। उधर देखोगे तो टू के बाद फाइव और फाइव के बाद लिखा जाएगा क्या, सिक्स। टू का अपोजिट क्या बचेगा, एक नंबर बचेगा, वो रहेगा फोर। क्या वन फोर के विपरीत फलक पर है? वन और सिक्स अपोजिट थे तो पहला तो हो गया गलत। फाइव और टू एक दूसरे के अपोजिट है? नहीं, फाइव और थ्री अपोजिट थे, गलत। सिक्स और वन अपोजिट है? जी बिल्कुल, सिक्स और वन एक दूसरे के अपोजिट हैं। थ्री और सिक्स अपोजिट है? नहीं है, तो ये लास्ट वाला भी गलत। तो केवल और केवल ऑप्शन नंबर तीन आपका बिल्कुल राइट होगा। बहुत ही शानदार भाई, बहुत ही गजब। नेक्स्ट ये लो, इससे घबराना नहीं है। चार चार स्थिति आपको दी है, चार स्टेज दे रखी है, करना तो आपको कोई से भी दो को लेकर है साथ में। इन दो को ले लो, इन दो को एक साथ ले लो, इन दोनों को एक साथ ले लो, फर्स्ट थर्ड को ले लो, फर्स्ट फोर्थ को ले लो, सेकंड थर्ड को ले सकते हो, सेकंड फोर्थ को ले सकते हो, मर्जी है। आपको तो बस बताना है डी वाले फलक के अपोजिट पर क्या होगा, डी वाले फलक के अपोजिट पर क्या होगा। क्या फर्स्ट और सेकंड से कर सकते हो? फर्स्ट और सेकंड को देखो क्या कॉमन नजर आ रहा है, बी कॉमन नजर आ रहा है, बी कॉमन नजर आ रहा है इसमें और इसमें बी, बी सी और एफ भी कॉमन नजर आ रहा है, तो बी और एफ इसमें भी, बी और एफ इसमें भी, तो एक अपोजिट सी आएगा। लेकिन हमको चाहिए डी का अपोजिट, और डी का अपोजिट हमें यहां से मिल पा रहा है क्योंकि सी और ई इसमें भी आ रहे हैं और सी और ई इसमें भी आ रहे हैं, तो डी का अपोजिट क्या हो जाएगा, एफ हो जाएगा। जो बचा हुआ है वो एक दूसरे का अपोजिट होगा, बचा हुआ नंबर या लेटर। डी का अपोजिट होगा F, option number B, option number B आपका बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट, पहचानो, आंसर बताओ फटाफट से क्या होगा, चेक करो जल्दी से। One four five two four six, one four five two four six, दोनों में क्या कॉमन है, फोर कॉमन है, बस तो यहीं पर क्वेश्चन का answer. Four five one, four five और वन, इसमें देखोगे four four six two, four six और टू, तो आप देखोगे फाइव के अपोजिट पर क्या आ गया, सिक्स आ गया। फाइव के अपोजिट पर क्या आ गया, सिक्स आ चुका है फाइव के अपोजिट पर। नेक्स्ट, अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, एक के अपोजिट पर पूछा गया है, वन के अपोजिट पर ढूंढो कहां पर निकाल सकते हो आंसर। वन का अपोजिट क्या होगा, देखो भाई फटाफट से। One five four three six five, दोनों में फाइव कॉमन है, इसमें भी और इसमें भी, तो आप कैसे चलोगे, five one four five three six, five three और सिक्स, तो यहां से आप लिख दोगे फाइव वन और फोर, इधर लिखोगे फाइव थ्री और सिक्स। पूछा गया है किसके, वन के अपोजिट पर, तो वन के अपोजिट पर क्या होगा, थ्री होगा। वन के अपोजिट पर थ्री होगा तो फर्स्ट वाला ऑप्शन ही राइट होगा। बढ़ते हैं आगे की तरफ। नेक्स्ट, यहाँ कलर है, सीन टू लगा दो भाई, कलर है तो देखो जरा अगर साफ दिख जाए तो आपको।
चेक करो जल्दी से आपका आंसर क्या है, लगाओ। देखो इसने बोला है किसके, लाल रंग वाले फलक के विपरीत पर क्या होगा, लाल रंग वाले फलक के विपरीत पर क्या होगा। तो लाल, नारंगी, बैंगनी, लाल, हरा, नीला। आप ऐसे भी कर सकते हो, देखो लाल यहां पर भी है और लाल यहां पर भी है, नारंगी आ गया, बैंगनी आ गया, इसके दोस्त हैं, हरा आ गया, नीला आ गया, बचा कौन सा एक कलर? लाल का दोस्त नारंगी भी है, लाल का दोस्त बैंगनी भी। आप जानते हो किसी भी एक फेस के चार पड़ोसी होते हैं, है ना, चार पड़ोसी। जैसे कि अगर मैं बात करूं इस वाली दीवार, बोर्ड वाली दीवार के चार पड़ोसी कौन होंगे? एक छत होगी, एक फर्श होगा, एक लेफ्ट वाली दीवार, एक राइट वाली, चार पड़ोसी सतह होती हैं। तो ये चारों तो इसके दोस्त आ गए। अब इस लाल के अपोजिट पर क्या बचा? नारंगी आ गया, बैंगनी आ गया, हरा आ गया, नीला आ गया, जामुनी बचा हुआ है, जामुनी। यही क्या होगा? आंसर होगा। जामुनी क्या होगा? आंसर। फर्स्ट और सेकंड को लेकर करना चाह रहे हो तो फर्स्ट और सेकंड में इधर नारंगी है, इधर बैंगनी है, इधर नारंगी है, इधर बैंगनी है, तो लाल का अपोजिट क्या हो जाएगा? ये वाला जामुनी हो जाएगा, क्योंकि दो कॉमन नजर आ रहे थे। नेक्स्ट, ओपन डाइस होता है यहां से स्टार्ट, 1 5 4 2 3 6। पूछा गया है कौन सा युग्म विपरीत फलकों पर होगा, विपरीत फलकों पर होने वाला युग्म। किस प्रकार से करते हो? एक छोड़कर एक, यहां से चलोगे पूरा कॉलम छोड़ना पड़ेगा, तो वन का अपोजिट होगा फोर, वन का अपोजिट होगा फोर। फाइव से चलोगे तो पूरा कॉलम छोड़ोगे तो क्या आ जाएगा? फाइव का अपोजिट ये वाला थ्री, फाइव का अपोजिट आ जाएगा ये वाला थ्री। टू से पूरा चलोगे तो पूरा कॉलम छोड़ोगे तो टू के बाद आएगा क्या? सिक्स, टू के बाद क्या आएगा? सिक्स। पहचानो इनमें से कौन सा ऑप्शन आपका राइट है। चार और छह एक दूसरे के अपोजिट है क्या? चार का अपोजिट तो एक था, गलत हो गया। दो और चार अपोजिट है, नहीं, ये भी गलत हो गया। एक और पांच अपोजिट है, नहीं। तीन और पांच अपोजिट है, जी बिल्कुल। थ्री और फाइव एक दूसरे के अपोजिट पर हैं। नेक्स्ट, चेक करो जल्दी से।
देखो किसका अपोजिट पूछा गया है, फाइव का अपोजिट, तो फोर का अपोजिट ये वाला थ्री, टू का अपोजिट ये वाला फाइव, एक छोड़कर, वन का अपोजिट ये वाला सिक्स। तो फाइव का अपोजिट पूछा गया है, फाइव के अपोजिट पर क्या होगा, टू होगा, फाइव के अपोजिट पर टू होगा। नेक्स्ट पहचानो जल्दी से, वन के अपोजिट पर क्या होने वाला है। वन के अपोजिट पर फिर से उसी प्रकार का क्वेश्चन है, बताया है जहां से भी चलोगे एक कॉलम छोड़ना पड़ेगा, सिक्स के बाद पूरा कॉलम छोड़ोगे तो ये वाला फोर, वन से पूरा कॉलम छोड़ोगे तो वन का अपोजिट ये वाला टू, थ्री से पूरा कॉलम छोड़ोगे तो थ्री के अपोजिट पर ये वाला फाइव। पूछा गया था वन के अपोजिट पर क्या होगा, वन के अपोजिट पर टू होगा। नेक्स्ट यहां बताओ, सीन टू लगा दो भाई, यहां बताओ कौन से वाले को आप बना सकते हो, फटाफट से चेक करो और मुझे बताओ कौन सा ऑप्शन आपका आंसर होने वाला है, कौन सा ऑप्शन आपका आंसर होने वाला है, फटाफट से बताएंगे सभी लोग। पहचानो कौन सा ऑप्शन आपका आंसर होगा। चलो जी, कौन से वाले को बना सकते हो, कौन से वाले को नहीं बनाया जा सकता। एच से चलोगे तो पूरा कॉलम छोड़ना पड़ेगा, एच से जैसे ही चलोगे तो पूरा कॉलम छोड़ोगे तो एच का अपोजिट क्या आएगा भैया, के आ जाएगा, साइड में नोट कर लेना, एच का अपोजिट आ जाएगा हमारा के, ठीक। उसके बाद ए से जैसे चलोगे तो नीचे रास्ता है तो पूरा कॉलम छोड़ दोगे तो ए का अपोजिट क्या आ जाएगा, ये वाला एफ आ जाएगा, ए का अपोजिट आ जाएगा ये वाला एफ, ठीक है। अब बचा एल, एल से ऊपर नहीं जा सकता क्योंकि कॉलम छोड़ना पड़ेगा, रास्ता बंद। इधर जाऊंगा तो पूरा कॉलम छोड़ना पड़ेगा, तो एल के अपोजिट पर क्या आएगा, ये वाला जी आ जाएगा, एल के अपोजिट पर आ जाएगा हमारा ये वाला जी, एल के अपोजिट पर आ जाएगा जी। पहचानना है कि कौन सा घन बनाया जा सकता है, ये आपको बताना है। L H A, L H A को क्या बना सकते हो, एल इसमें है, एच ऊपर वाले में है, ए इस वाले में, तीनों अलग अलग कंपनी के हैं, बिल्कुल बनाया जा सकता है। एल ए जी को क्या हम बना सकते हैं, एल ए जी, एल और जी एक दूसरे के अपोजिट थे, कभी भी पास में नहीं आ सकते, दूसरा वाला नहीं बनेगा। तीसरा वाला जी के और ए, जी के और ए, जी इधर के उधर और ए इसमें, तीनों अलग अलग हैं तो बिल्कुल बनाया जा सकता है। जो अपोजिट है वो पास में नहीं आना चाहिए, बस उसका ध्यान रखना। यहां पर आपके फर्स्ट और थर्ड को हम बहुत आसानी से बना सकते हैं, फर्स्ट और third. Option number option number D बिल्कुल राइट होगा, फर्स्ट और थर्ड को बनाया जा सकता है। नेक्स्ट पहचानो क्वेश्चन नंबर 27, फटाफट से देखो क्वेश्चन नंबर 27, चेक करो क्या आएगा आंसर। अपोजिट निकालो, पहचानो कौन सा घन बनाया जा सकता है, कौन सा घन बनाया जा सकता है। अपोजिट निकालोगे, अपोजिट निकालने का तरीका एक छोड़कर एक, जेड का अपोजिट डब्लू, एक्स का अपोजिट पूरा कॉलम छोड़ूंगा तो एक्स का अपोजिट आएगा पी, एक्स का अपोजिट क्या आएगा पी, और इस वाई का अपोजिट हो जाएगा आर। अपोजिट वाला पास में नहीं आना चाहिए, इसका खास ध्यान रखना है। अपोजिट वाला पास में नहीं आना चाहिए। पी एक्स आर, पी और एक्स एक दूसरे के अपोजिट थे, कभी भी पास में नहीं हो सकते, नहीं हो सकते। Y W P, Y W और पी पॉसिबल है, पॉसिबल है। वाई आर जेड, वाई और आर एक दूसरे के दुश्मन थे, नहीं बन सकता। जेड एक्स डब्ल्यू, जेड और डब्ल्यू एक दूसरे के दुश्मन थे, नहीं बनाया जा सकता। तो ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा अत्यंत शानदार होगा, बहुत ही ज्यादा बेहतरीन। नेक्स्ट पर आ जाओ, ये रहा आपका अगला प्रश्न, चेक करो आंसर बताओ, कौन सा बॉक्स बनाया जा सकता है, देखो परखो आंसर बताओ, बताओ फटाफट से आपका आंसर क्या आ रहा है, बताओ भाई जल्दी से। देखो फोर का अपोजिट निकालोगे एट द रेट आएगा ये वाला, फोर का अपोजिट क्या आएगा एट द रेट. सेवन का अपोजिट निकालूंगा तो ये वाला टू आएगा, सेवन का अपोजिट टू, थ्री का अपोजिट निकालोगे तो ये वाला सिक्स आ जाएगा, थ्री का अपोजिट ये वाला सिक्स। पहचानो क्या बात बनेगी, टू थ्री सिक्स बन जाएगा क्या? टू थ्री और सिक्स तो एक दूसरे के अपोजिट थे, नहीं बन सकता। Seven two at the rate बन जाएगा, सेवन और टू एक दूसरे के अपोजिट थे, नहीं बन सकता। सेवन फोर थ्री बन जाएगा क्या? सेवन बीच में, फोर ऊपर थ्री नीचे, पॉसिबल है। फोर एट द रेट और थ्री, फोर और एट द रेट एक दूसरे के दुश्मन थे, नहीं बनाया जा सकता। तो जो गलतियां हैं उनको सर्कल में बंद कर दो, ये नहीं बन सकते। नेक्स्ट पहचानो क्वेश्चन नंबर उनतीस, कौन सा बॉक्स बनाया जा सकता है, कौन सा बॉक्स बनाया जा सकता है? मात्र पांच सेकंड में आंसर देना है, अपोजिट निकालने के पांच सेकंड मात्र के अंदर अंदर। ए और सी, फोर से चलोगे थ्री। ये तो हर किसी को आते हैं इतना तो। अब बस पहचानना क्या है, उधर जाकर पहचानना है कि सिक्स का अपोजिट टू है, तो पहचानो इनमें से कौन सा अपोजिट वाला है ना पास में दिया है, उसको आप हटा दोगे। ए सी सिक्स और टू एक दूसरे के अपोजिट हैं, गलत हो गया। Four three six four three एक दूसरे के अपोजिट हैं, गलत हो गया। Four A two, four A और टू पॉसिबल है बिल्कुल। थ्री ए और सी, ए और सी एक दूसरे के अपोजिट थे, पॉसिबल नहीं है, गलत। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीस। अब की बार थोड़ा ध्यान से पढ़ना, जल्दबाजी में गलत मत कर देना क्वेश्चन को, क्योंकि एग्जामिनर जब आप क्वेश्चन एग्जाम में पढ़ते हो तो कोशिश ये रहती है कि बस सीधा क्वेश्चन पर फोकस किया जाए और उसको सॉल्व करना स्टार्ट। ऊपर की लैंग्वेज को नहीं पढ़ते कि ऊपर क्या उसने बोला है, जल्दबाजी में फिर ऐसे क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। ठीक है, उसने बोला है निम्नलिखित में से कौन सा बक्सा नहीं बनाया जा सकता, यानी कि चार में से तीन बन जाएंगे, एक नहीं बनेगा, एक नहीं बनेगा। ए का अपोजिट एम, ए का अपोजिट एम, सेवन का अपोजिट के, सेवन का अपोजिट आ जाएगा के, और बचा जे का अपोजिट ये वाला एल, जे का अपोजिट ये वाला एल। पहचानो M L seven, M L और सेवन बना सकता हूं। जे के ए, जे के और ए बना सकता हूं। जे के एल, जे के और एल, जे और एल एक दूसरे के दुश्मन थे। ए एल और सेवन, ए एल और सेवन, इसको भी बना सकता हूं। तो हम तीन को तो बना सकते हैं, एक को नहीं बना सकते। उसने यही पूछा था कि कौन से वाले को नहीं बनाया जा सकता, ये गलत होगा, ये गलत होगा। नेक्स्ट बताओ जल्दी से, स्पीड में, स्पीड में आंसर बताओ, कौन सा बॉक्स बनेगा, कौन सा बॉक्स बनेगा? आठ का अपोजिट ये वाला नौ, ठीक, इस बी का अपोजिट ये वाला ए, और इस सी का अपोजिट ये वाला टू। पहचानो two A B, two A B, A और बी दुश्मन थे, दोस्त नहीं हो सकते। Two nine A, two nine A बिल्कुल बनेगा। नाइन सी टू, सी और टू एक दूसरे के दुश्मन थे, गलत। एट और नाइन एक दूसरे के दुश्मन थे, ये भी गलत। Option number B, option number B. चलो जी बढ़ते हैं आगे की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो, कितने सारे क्वेश्चन करा रहा हूं, एक ही टाइप के क्यों करा रहा हूं, क्योंकि ये टाइप सबसे ज्यादा पूछी गई है एग्जाम में, सबसे ज्यादा बार। तो जो सबसे ज्यादा टाइप पूछी गई है उसी के मैंने ज्यादा क्वेश्चन रखे हैं।
आसान टाइप ही है, हार्ड इसमें कुछ भी नहीं है, आप कर सकते हो बहुत ही आसान तरीके से। एम का अपोजिट ओ आ जाएगा, है ना, एन का अपोजिट निकालोगे तो क्यू आ जाएगा, एन का अपोजिट निकालोगे क्यू आ जाएगा, और फिर बचा क्या, पी का अपोजिट निकालोगे तो ये वाला आर आ जाएगा। ये अपोजिट आ गए, बस पहचान लो कौन सा वाला बन सकता है। P N O, P N O बनाया जा सकता है। N Q P, N Q एक दूसरे के दुश्मन थे, दोस्त नहीं हो सकते। एन क्यू एक दूसरे के दुश्मन थे, दोस्त नहीं हो सकते। एम ओ एक दूसरे के दुश्मन थे, दोस्त नहीं हो सकते। Option number first only, only first right है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तैतीस, फटाफट से बताओ, चेक करो। यहां आपसे पूछा है कौन सा नहीं बनाया जा सकता, जल्दबाजी में गलत मत कर देना। सॉरी, ए का अपोजिट क्या आएगा, एल आएगा, ये वाला। बी का अपोजिट वाई आएगा, बी का अपोजिट वाई आएगा, एन का अपोजिट एक्स आएगा, एन का अपोजिट एक्स आएगा, है ना। अब ए और डी, ए और डी, ए और डी फंस गए ना जल्दबाजी में, ऐसे ही तो फंसते हैं। मैंने आपसे बोला ध्यानपूर्वक करना, ध्यानपूर्वक। जल्दबाजी में ही चीजें गलत होती हैं बेटा, जल्दबाजी में ही। B N A, B N और ए पॉसिबल है, इसको तो मैं बना सकता हूं, बना सकता हूं। L Y X, L Y X बना सकता हूं। ए एक्स वाई, ए एक्स और वाई बना सकता हूं। एल एक्स ए, एल और ए एक दूसरे के दुश्मन थे, इसको नहीं बना सकता। तो उसने यही पूछा था कौन से वाले को नहीं बनाया जा सकता। बहुत से स्टूडेंट जल्दबाजी में इसका आंसर ए दे रहे थे क्योंकि उन्होंने फर्स्ट को ही देखा, पहले क्वेश्चन को नहीं पढ़ा, फर्स्ट को ही देखा कि कौन सा बन सकता है, उस लाइन को नहीं पढ़ा कौन सा नहीं बनाया जा सकता, अर्थात डी नहीं बनेगा। अब ये बहुत से लोगों का ये क्वेश्चन गलत हो गया, ये नंबर कट जाएंगे इसके, ध्यान रखना, ये नंबर कट जाएंगे। नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन, इस पर सीन टू लगा देना भाई। नेक्स्ट है, थोड़ा सा ध्यान से देखना, साफ दिख रहा है या नहीं पहले तो ये बताओ मुझे। अगर नहीं दिख रहा है तो मैं इनकी वैल्यूओं को लिख रहा हूं अलग से, थोड़ा सा कोशिश करना अगर आपको दिख जाए सही से। इसमें लिखा हुआ है एन, ठीक है भैया, इसमें लिखा हुआ है क्यू, इसमें लिखा हुआ है एल, इसमें लिखा हुआ है ओ, इसमें लिखा हुआ है पी और इसमें लिखा हुआ है एम, ठीक है। अब दिख रहा होगा, यहां एन लिखा हुआ है, इसमें ओ है, इसमें क्यू है, इसमें एम लिखा हुआ है, इसमें पी लिखा हुआ है, इसमें एल।
एल डार्क कर दिया है मैंने इनको, इसमें क्यू है, इसमें पी है, इसमें एम है, इसमें ओ है, इसमें एन है। यहाँ पर आपको एन दिया गया है, एन, और यहाँ पर एम दिया गया है, इधर पी है, इसमें, इसमें क्यू है, इसमें एल है और इसमें ओ है। अब तो दिख गया होगा देखो सभी को साफ साफ, या अभी भी नहीं दिख रहा? चलो, तो उसने क्या बोला, उसने आपसे बोला है अपोजिट निकालो सबसे पहले तो दोनों को कंपेयर करके। दोनों को कंपेयर करूंगा, दोनों में कॉमन क्या है, पी कॉमन है, पी, पी से ऐसे चलूंगा इधर की तरफ, पी एन और एल, इसमें पी कॉमन है तो पी से ऐसे, अच्छा पी और एन दो चीज कॉमन थी, रुको भाई, दो चीजें कॉमन है पी और एन, पी और एन इसमें भी, पी और एन इसमें भी, तो एल का अपोजिट क्या बचा, एम बचा, एल का अपोजिट एम बचा, तो ढूंढो एल का अपोजिट एम कहां कहां पर है। एल का अपोजिट एम यहां आ रहा है, बिल्कुल परफेक्ट राइट होने की संभावना। एल का अपोजिट क्यू है, गलत हो जाएगा। एल का अपोजिट ओ है, गलत हो जाएगा। एल का अपोजिट एन है, गलत हो जाएगा। ये तो गलत हो गए। ओनली ओनली फर्स्ट जो है वो आपका बिल्कुल राइट होगा। बहुत ही शानदार। नेक्स्ट, ये है वो क्वेश्चन ओपन डाइस के जो एग्जाम में मोस्टली पूछे गए हैं। पहचानो, आंसर बताओ। यहां कौन सा मोड़कर बनाया जा सकता है? डाइस दिया हुआ है और आपको इसको मोड़कर चेक करना है कौन से वाले को बना सकते हो कौन से वाले को नहीं। ऊपर दिखाना भाई कौन है ये। आठ अक्टूबर को अट्ठारह साल हो जाएगी, क्या यूपी में फॉर्म अप्लाई कर सकता है? बेटा नोटिफिकेशन आने पर ही पता चलेगा ये तो, है ना, एग्जैक्ट तो नोटिफिकेशन आने पर ही पता चलेगा। सिक्स का अपोजिट फोर, वन का अपोजिट टू, थ्री का अपोजिट फाइव। तो पहचानो थ्री फोर टू क्या पॉसिबल है? थ्री फोर टू पॉसिबल है क्या? आप कहोगे अभी तक तो पॉसिबल है। फाइव थ्री टू पॉसिबल है, फाइव और थ्री एक दूसरे के दुश्मन थे, नहीं बनेगा। वन फोर टू पॉसिबल है, वन और टू एक दूसरे के अपोजिट थे, पॉसिबल नहीं है। वन टू एक दूसरे के अपोजिट थे, पॉसिबल नहीं है। तो जो अपोजिट है वो पास में नहीं हो सकता। फर्स्ट वाला हमारा बिल्कुल राइट होगा, फर्स्ट वाले को हम बना सकते हैं। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आपके सामने है। सीन टू लगा देना भाई, इससे ज्यादा जूम नहीं कर पाऊंगा। वो कह रहा है कौन से वाले को बना सकते हो, कौन से वाले को आप बना सकते हो, पहचान करो फटाफट से, देखो परखो, आंसर बताओ। देखो जरा ध्यानपूर्वक देखना।
ये कह रहा है एल पी ओ, एल इसमें P O L Q N दिया गया है, तो दोनों में एल कॉमन है, ऊपर भी एल ऊपर भी एल, तो लेफ्ट वाला लेफ्ट के अपोजिट, अर्थात पी का अपोजिट क्या होगा, क्यू, पी का अपोजिट क्यू होगा, राइट वाला राइट के अपोजिट होगा, क्योंकि क्लॉकवाइज घुमाओगे तो कंडीशन तो यही आएगी। तो यहां ओ का अपोजिट हो जाएगा एन, और लास्ट बचा हुआ है एल, एल का अपोजिट कोई नया नंबर होगा, नया लेटर होगा, वो यहां से पता चल जाएगा कौन, एम दिया है तो एल का अपोजिट एम हो जाएगा, एल का अपोजिट क्या हो जाएगा, एम। पहचानो, एल का अपोजिट एम आ गया, बिल्कुल ठीक है, एन का अपोजिट ओ आ गया, बिल्कुल ठीक है, पी का अपोजिट क्यू आ गया, बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। ये कह रहा है पी का अपोजिट क्यू, पी का अपोजिट तो ओ आ रहा है, गलत हो गया, पी का अपोजिट ओ आ रहा है, पी का अपोजिट यहां ओ आ रहा है, हमारा क्यू था, गलत हो गया, पी का अपोजिट यहां ओ आ रहा है, हमारा क्यू था, पी का अपोजिट ये भी गलत, ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट पहचानो, अब की बार नंबर लिखे हुए हैं तो जल्दी से बताओ, देखो परखो, आंसर बताओ, सीन टू लगाओ, चेक करो जल्दी से, चेक करो जल्दी से क्या होगा आपका आंसर, चेक करो जल्दी से क्या आपका आंसर आ रहा है। दोनों को कॉमन को कंपेयर चेक करो, क्या कॉमन नजर आ रहा है। अब बहुत से स्टूडेंट यहां फंसेंगे, आप कहोगे सर जी कुछ भी कॉमन नहीं है, कुछ भी कॉमन नहीं है, आप यही सोचोगे सात छः चार पाँच तीन आठ, अब क्या किया जाए। हमेशा ध्यान रखना अगर ऐसी कंडीशन आपके सामने आती है, seven six four five three eight कुछ भी कॉमन नहीं है, तो याद रखना ऊपर वाला ऊपर के अपोजिट होता है, ये याद रखना सबसे पहली बात। सेवन का अपोजिट ये वाला फाइव, और लेफ्ट वाला राइट के अपोजिट होता है और राइट वाला लेफ्ट के अपोजिट। ऐसी सिचुएशन में जब दोनों में कुछ भी कॉमन ना हो तो आप यहां देखोगे सिक्स के अपोजिट पर क्या लिखोगे एट, और फोर के अपोजिट पर क्या लिखोगे थ्री। तो पहचानो थ्री का अपोजिट सेवन का अपोजिट फाइव चेक करो, सेवन का अपोजिट फोर दिया है गलत हो गया, सेवन का अपोजिट थ्री दिया है गलत हो गया, सेवन का अपोजिट सिक्स दिया है गलत हो गया, सेवन का अपोजिट फाइव दिया है ये बिल्कुल सही है, थ्री का अपोजिट फोर, सिक्स का अपोजिट एट, सिक्स का अपोजिट एट, थ्री का opposite four. Option number D, option number D हमारा बिल्कुल फिक्स है, फिक्स राइट है एकदम।
नेक्स्ट, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न चेक करो। ये बहुत शानदार वाला क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा शानदार वाला क्वेश्चन। फटाफट से चेक करो, जल्दी से चेक करो और बताओ इसका सही जवाब क्या होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन मैं आपको बता दूं एसएससी जीडी के एग्जाम में पूछा गया था और ये क्वेश्चन जीडी क्या, ये सीजीएल के लेवल से भी ऊपर का क्वेश्चन है, ये समझ सकते हो आप, क्योंकि यहां फंसोगे आप, मैं आपको बता रहा हूं पहले ही, बहुत से स्टूडेंट यहां फंसेंगे। Option number A, option number A, option number A, आप ए ऑप्शन दे रहे हो। चलो जी देखते हैं। थ्री का अपोजिट फाइव होगा, सिक्स का अपोजिट वन होगा, फोर का अपोजिट टू होगा। लिख देता हूं साइड में, थ्री का अपोजिट फाइव है ना, और फोर का अपोजिट टू, फोर का अपोजिट टू और बचा एक सिक्स का अपोजिट वन। पहले देखोगे अपोजिट वाला पास में ना आया हो, three six two, three six two possible है, two five six, two five six possible है, वन फोर टू, फोर और टू एक दूसरे के दुश्मन थे, एंटी पार्टी थे, पॉसिबल नहीं हो सकता। वन फाइव थ्री, फाइव और थ्री एक दूसरे के अपोजिट थे, पॉसिबल नहीं हो सकता। अब आप क्या कहोगे, ए और बी दोनों बन रहे हैं, तो मैक्सिमम स्टूडेंट जाएंगे इसके साथ, मैक्सिमम स्टूडेंट जाएंगे इसके साथ। और ये क्वेश्चन इतना दमदार था, लगभग लगभग मैं कह सकता हूं 95% लोगों का गलत रहा होगा, क्योंकि इसको ही लगा कर आए होंगे। आप भी इसी को लगा रहे हो बी ऑप्शन को, है ना, आप भी बी ऑप्शन को लगा रहे हो ए प्लस बी, लेकिन आपने इस चीज पर ध्यान नहीं दिया कि एक ऑप्शन ओनली फर्स्ट भी दिया है। तो मुझे बी को चेक करना पड़ेगा कि बी की कंडीशन क्या उस वाले ओपन डाइस से मैच कर रही है, बी की कंडीशन क्या उस वाले ओपन डाइस के साथ मैच कर रही है, उसको कैसे चेक किया जाएगा। यहां टू ऊपर लिखा हुआ है, अगर टू ऊपर है, ध्यान से देखना, टू अगर ऊपर है तो लेफ्ट हैंड पर फाइव है, राइट हैंड पर सिक्स है। उस डाइस को मैं ऐसे रोटेट करूंगा जिससे कि मैं टू को ऊपर रख सकूं। उस डाइस को, ओपन डाइस को मैं रोटेट कर रहा हूं, ध्यान से देखना कैसे रोटेट कर रहा हूं, लेफ्ट हैंड की तरफ, जिससे कि टू ऊपर पहुंच जाए। टू ऊपर पहुंच जाएगा इस वाले कॉलम में, ठीक है, और ये जो फोर था ये आ जाएगा इस वाले कॉलम में। बाकी नंबरों को ऐसे ही लिख दो, इधर से लिखोगे three six five one, three six five और वन। मेरी बात सुनना जरा ध्यान से, हमको बी को चेक करना है क्या बी वास्तव में रियली में बनेगा या नहीं बनेगा। आप इसको लेफ्ट हैंड की तरफ रोटेट कर रहे हो तो ये पोजीशन ऐसे आ गई। अब बेटा अगर टू ऊपर है, टू ऊपर है तो फाइव के राइट हैंड पर सिक्स होना चाहिए, क्योंकि आपका लेफ्ट ये है, राइट ये है। तो लेफ्ट हैंड पर अगर फाइव है तो राइट हैंड पर सिक्स, टू ऊपर है तो फाइव के राइट हैंड पर सिक्स, फाइव के राइट हैंड पर तो वन है। कंडीशन गलत हो गई बी वाले की, हो गई ना कंडीशन गलत।
कंडीशन गलत हो चुकी है यहां पर, यहां पर कंडीशन गलत हो गई, किसके कारण? फाइव के राइट हैंड पर तो वन है, फाइव के राइट हैंड पर तो वन है। ध्यान से देखो, अगर टू पर है तो फाइव के राइट हैंड पर, क्योंकि टू पर छत पर है तो ऐसे क्लॉकवाइज में चारों दीवारें जो चलती हैं वो इस तरीके से, कमरे की चार दीवार हो गई, ऊपर छत हो गया, नीचे फर्श, है ना। तो चार दीवारों में क्लॉकवाइज कंडीशन भी तो बननी चाहिए। ऐसा थोड़ी ना कि आप डाइस में एक तरफ से तो क्लॉकवाइज चल रहे हो, एक तरफ से एंटी क्लॉकवाइज चल रहे हो, तो वो गलत होगा, वो गलत होगा। ओनली फर्स्ट बनेगा। मैं जाऊंगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। और ये 95% स्टूडेंट इसको गलत करके आए होंगे, किसी एक आध स्टूडेंट ने अच्छे से समझकर जिसने इस लॉजिक को पढ़ा होगा वो करके आया होगा एग्जाम में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर मेरे भाई ये सही है। अब इसमें गलती मत करना, ध्यान से करना, अब इसमें गलती मत करना। देखो सीन टू लगा दो भाई, चेक करो जल्दी से कौन सा बनेगा कौन सा नहीं बनेगा, पहचानो। अपोजिट निकाल लोगे, अपोजिट निकालने में कोई परेशानी नहीं। सिक्स का अपोजिट ये वाला टू हो जाएगा, साइड में लिख देना सिक्स का अपोजिट टू, फाइव का अपोजिट ये वाला नाइन होगा, एट का अपोजिट ये वाला फोर होगा, एट का अपोजिट ये वाला फोर होगा। आप इस प्रकार से अपोजिट निकालोगे, है ना। देखो अपोजिट निकाला आपने, अब उसके बाद चेक करना कोई अपोजिट वाला पास में ना आया हो। Five four two, five four two possible है, four six five, four six five possible है, eight two nine, eight two nine possible है, एट फोर टू, एट फोर ये पॉसिबल नहीं है, ये पॉसिबल नहीं है। तो आपके अकॉर्डिंग क्या बना, आपके अकॉर्डिंग क्या बना, ध्यान से देखो। एबीसी बन रहा है, रिंकी वर्मा आप कह रहे हो एबीसी बन रहा है, लेकिन क्या आपको एबीसी बेटा ऑप्शन में दिया है? ध्यान से देखो जरा, क्या ऑप्शन में एबीसी दिया है? ये तो चलो गलत हो गया लास्ट वाला, तो वो तो फिक्स है, गलत हो गया। तो जहां डी आ रहा होगा वो तो बनेगा ही नहीं ऑप्शन, उसको तो आप हटा देना तुरंत ही। जहां डी आ रहा होगा जिस ऑप्शन में, ये आपका आंसर नहीं हो सकता। जहां डी आ रहा है वो आपका आंसर नहीं हो सकता, जहां डी आ रहा है ये आपका आंसर नहीं हो सकता, ओनली सी बनेगा। अब ए और बी गलत क्यों हो गए? ए और बी उनकी कंडीशन चेक करनी है क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अकॉर्डिंग, क्या वो सारी चीजें परफेक्ट वे में हैं या नहीं है। तो आप देख पा रहे हो इसमें टू है क्योंकि ऊपर वाली फेस पर टू है, तो हम देख रहे हैं अगर टू ऊपर है तो फोर के राइट हैंड पर फाइव होना चाहिए, अगर टू ऊपर है तो फोर के राइट हैंड पर नाइन है, फोर के राइट हैंड पर नाइन है तो ये गलत होगा। आई बात समझ में? कैसे किया मैंने? नहीं आई होगी समझ में अभी, मैं बताता हूं। आप क्या करोगे, इसके अकॉर्डिंग चलोगे, यहां टू है यहां भी टू है, तो मैं क्या करूंगा, टू को ऊपर पहुंचाऊंगा। अब जरा ध्यान से देखना मैं कैसे करूंगा। मैं इस टू को ऊपर वाले कॉलम में ले गया और ये वाला फोर उतर कर इधर आ जाएगा और फाइव चला जाएगा इधर वाले में। ये तो कर सकते हो, इसको ऐसे घुमा दिया है ना, इसको टू को ऊपर पहुंचाया तो फोर इधर आ जाएगा, फाइव इधर चला जाएगा। अब इस टू को ऊपर बनाऊंगा तो डाइस ओपन डाइस बनेगा कुछ इस तरीके से, एक कॉलम, दूसरा कॉलम, तीसरा और चौथा। मैं टू को ऊपर रखना चाह रहा हूं तो टू आएगा इस वाले कॉलम में ऊपर, ठीक है। टू के नीचे नाइन है, नाइन को यहां पर रखूंगा और इधर की तरफ है हमारा सिक्स, और यहां पर आप देखोगे शुरुआत में फोर, नाइन, एट और फाइव। इसको कैसे घुमा दिया, ऐसे घुमा दिया जिससे कि टू ऊपर पहुंच जाए, टू ऊपर पहुंच जाए, ठीक है। टू ऊपर पहुंच रहा है, टू ऊपर पहुंच रहा है। क्या फोर के राइट हैंड पर फाइव है? क्या फोर के राइट हैंड पर फाइव है? यहां फोर के राइट हैंड पर नाइन है और यहां फोर के राइट हैंड पर फाइव। क्या ये दोनों कंडीशन मैच कर रही हैं? आप खुद सोचो, क्या ये दोनों कंडीशन मैच कर रही हैं? नहीं मैच कर रही ना, क्योंकि यहां फोर के राइट हैंड पर नाइन है और यहां फोर के राइट हैंड पर फाइव है, तो ये कंडीशन जब मैच ही नहीं कर रही तो ये गलत होगा। सेम कंडीशन के अकॉर्डिंग ये भी गलत हो जाएगा, क्योंकि आप इसमें देखोगे सिक्स, सिक्स अगर ऊपर है, सिक्स अगर ऊपर है तो फाइव के राइट हैंड पर फोर होना चाहिए, सिक्स अगर ऊपर है तो फाइव के राइट हैंड पर एट आ रहा है, तो ये भी गलत होगा। ओनली सी वाला बनेगा, ओनली सी वाला, ठीक है। ऊपर दिखाना, ठीक है। चलो, उस बॉक्स का चयन करें जिसे दी गई सीट को उस पर अंकित रेखाओं के अनुसार मोड़कर बनाया जा सकता है। कोशिश करो, क्या आप इसका आंसर दे सकते हो? जल्दी से बताओ।
देखो जरा इसमें क्या है, फोर का अपोजिट टू है, पहले तो अपोजिट निकाल लो, फोर का अपोजिट टू है, फोर का अपोजिट वन का अपोजिट फाइव है, वन का अपोजिट फाइव है, थ्री का अपोजिट सिक्स है, थ्री का अपोजिट सिक्स। अपोजिट वाला देखो one four six, one four six possible है, three five two, three five two possible है, one six four, one six four possible है, वन टू थ्री, वन टू और थ्री पॉसिबल है। चारों बनाए जा सकते हैं। क्या चारों वाला ऑप्शन आपको दिया है बेटा? चारों बन सकते हैं। क्या चारों वाला ऑप्शन दिया है? ओनली बी, बी और D, B C D, A और सी। तो मुझे तो फिर अब सारे ही चेक करने हैं, पता नहीं कौन सा गड़बड़ हो जाए, है ना। तो मैं फर्स्ट वाले को ही चेक करूंगा। यहाँ फोर देखो, फोर ऊपर है तो इसमें फोर ऊपर है, जो ऊपर नीचे वाली फेस है ना वो मैच करनी है, ऊपर नीचे वाली फेस। इधर अगर फोर ऊपर की तरफ है और यहां फोर ऊपर की तरफ है तो वन के राइट में सिक्स होना चाहिए। अगर फोर ऊपर है तो वन के राइट हैंड में थ्री है, वन के राइट हैंड में क्या है थ्री, और यहाँ वन के राइट हैंड में क्या दिया है सिक्स। गलत हो गया तुरंत ही, फर्स्ट गलत हो चुका है, फर्स्ट गलत हो चुका है, ये तो आपका आंसर होने से रहा। अब करूंगा दूसरे वाले को चेक। अगर टू ऊपर है तो फाइव के राइट हैंड पर थ्री होना चाहिए, अगर टू ऊपर है तो फाइव के राइट हैंड पर थ्री, कोई गलत नहीं कर सकता, बिल्कुल परफेक्ट वे में करेक्ट है, परफेक्टली राइट है। अब अगर फोर ऊपर है तो सिक्स के राइट हैंड पर वन, फोर ऊपर है तो सिक्स के राइट हैंड पर कुछ नहीं है, दोबारा से वन घूम कर आ जाएगा, ये भी परफेक्टली राइट होगा, ये भी परफेक्टली। अब बार बार डाइस को घुमाने की आवश्यकता नहीं है, आप यहां पर देख सकते हो फोर इधर की तरफ है तो सिक्स के राइट हैंड पर वन होना चाहिए, फोर इधर राइट ऊपर की तरफ है तो सिक्स के राइट हैंड पर कुछ नहीं है तो वो वन घूमकर यहां पर आ जाएगा, तो ये बिल्कुल राइट है, है ना, सिक्स के राइट हैंड पर वन। लास्ट वाले को कंपेयर करूंगा, टू अगर ऊपर है तो थ्री के राइट हैंड पर वन, टू टू अगर ऊपर है तो थ्री के राइट हैंड पर वन, ये भी परफेक्टली राइट है। ओनली फर्स्ट गलत था, ओनली फर्स्ट गलत था, तो आपका आंसर होगा बी, सी और डी परफेक्ट वे में राइट है, B C D perfect right है, एकदम शानदार। अगली टाइप क्या है इसमें? अगली टाइप देखो, डाइस को रोटेट करने वाली, डाइस को रोटेट करने वाली टाइप देखो जरा ये कैसे रोटेट कर रहा है। टोटल 50 क्वेश्चन है बेटा, मैंने आपको पहले ही बताया था, और 50 क्वेश्चनों में पूरा डाइस खत्म हो जाएगा, पूरा डाइस। हर टाइप का क्वेश्चन रखा है जो आ सकती है और जो नहीं भी आ सकती, ठीक है ना। ऐसा कुछ नहीं है जो नहीं, मतलब कम पूछी जाती है और पूछी भी कम गई है एग्जाम्स में। तो आपसे आ, मेरी रिक्वेस्ट है कि आप टाइप को थोड़ा सा समझने की कोशिश करना, क्योंकि टाइप थोड़ा सा ये लास्ट वाली जो टाइप है ना, ये थोड़ा सा परेशान करती हैं। तो यहाँ आप देखोगे, क्योंकि ये टाइप आपने बहुत कम बार पढ़ी होंगी, कभी किसी ने कोई क्वेश्चन देखा होगा, और बहुत से तो आप में से पहली बार ही पढ़ रहे होगे। वो कह रहा है कि x को तीन बार एक ही क्रम में घुमाया जाता है, उसकी दो स्थितियां x1 x2 दी गई हैं, है ना। निम्नलिखित में से विकल्पों में से अगली संभावित स्थिति का चयन करना है, अगली आकृति क्या होगी। बेटा मेरी बात सुनना, यहां थ्री, यहां थ्री और यहां थ्री। थ्री अपनी ही पोजीशन पर रखा हुआ है, लेकिन डाइस को रोटेट कैसे किया जा रहा है, कुछ ऐसे। ये वाला टू ऊपर गया देखो, ये वाला वन ऊपर गया देखो, तो ये वाला फाइव अब ऊपर जाएगा, ये वाला फाइव ऊपर जाएगा। इसका अर्थ है अगली आकृति का चयन करना है। तो डाइस को जो रोटेट कर रहे हैं ना, वो ऐसे रोटेट कर रहे हैं, इसको ऐसे एंटी क्लॉकवाइज में रोटेट कर रहे हैं ऊपर की तरफ, क्योंकि टू उठकर ऊपर चला गया, वन उठकर ऊपर चला गया, तो फाइव उठकर ऊपर जाएगा। और यहां क्या आएगा, ये तो थ्री रहेगा। फाइव थ्री वाला कॉमन चेक कर लो, फाइव टू है, ये गलत होगा, है ना, यहां टू नहीं आ सकता, गलत। ये सिक्स फोर है, ये गलत। अब फाइव थ्री यहां पर भी है, फाइव थ्री। अब पहचान करनी है टू आएगा या सिक्स आएगा, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है, टू आएगा या सिक्स। आप खुद सोचो, ये टू ऊपर गया है और टू अब अब यहां से जैसे ही मैंने टू को किया तो ये इधर फाइव के अपोजिट पर चला गया। अब आप ध्यान से अगर चीजों को देखो, यहां से नीचे से उठकर टू ऊपर गया है और टू जब आगे की तरफ जा रहा है तो फाइव निकल कर आ रहा है, तो टू और फाइव एक दूसरे के अपोजिट पर हैं। टू और फाइव एक दूसरे के क्या हैं, अपोजिट हैं। क्यों अपोजिट हैं? अब अगर टू ऊपर है और टू को जैसे ही मैंने रोटेट किया तो इधर की तरफ गया, इधर की तरफ, और नीचे से निकलकर आया फाइव। इसका अर्थ है फाइव के पीछे की तरफ टू है, क्योंकि वो अगली फेज पर जा चुका है। टू और फाइव एक दूसरे के अपोजिट हैं तो ये पास में नहीं हो सकते। हमारा ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, option number B, option number B. Next, अगला प्रश्न सेम कंडीशन के अकॉर्डिंग, सेम कंडीशन के अकॉर्डिंग है। इसमें भी ए दिया है, यहां पर भी ए दिया है, यहां पर भी ए दिया है, तो नेक्स्ट वाली फिगर में भी ए यहां पर आएगा ही आएगा, फिक्स है वो तो। ए ए ए ए हर किसी में आ रहा है, बस पहचानो बी उठ गया ऊपर गया, है ना, बी नीचे से ऊपर गया तो सी इधर चला गया, सी इधर चला गया, और यहां निकल कर के आया ई आया, तो ई का अपोजिट क्या हो जाएगा, सी। क्योंकि जो छुप रही है आकृति, ई और सी एक दूसरे के अपोजिट, क्योंकि यहां ऊपर सी है और मैं इसको ऐसे घुमा रहा हूं। अब अगर सी छिप रही है, इधर से ई निकल कर आ रही है, तो सी और ई अपोजिट हो जाएंगे। अब बी छिप रही है और एफ निकल कर आ रही है, तो बी और एफ अपोजिट हो जाएंगे, बी और एफ अपोजिट हो जाएंगे। अब इसको मैं रोटेट करूंगा तो एफ ऊपर पहुंच जाएगा। एफ ऊपर इसमें भी है, इसमें डी ऊपर दिया है गलत, इसमें ई ऊपर दिया है गलत, इसमें सी ऊपर दिया है गलत, तो बचा क्या? Only second, only second option हमारे पास बचा हुआ है, ओनली सेकंड, यही हमारा आंसर होगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्वेश्चन मार्क वाला, जहां पर एक नंबर गायब होता है, जहां पर एक संख्या गायब होती है और आपसे बोला जाता है कि यहां पर जो नंबर गायब है यहां पर कौन सा नंबर आ सकता है, इसकी पहचान आपको करनी है। सीआरपीएफ में 25 में से 23 किया हूं, बहुत शानदार, बहुत ही गजब। दोनों को कॉमन चेक करोगे, फोर इसमें भी है, फोर इसमें भी है, क्लॉकवाइज के अकॉर्डिंग अपोजिट निकाल लोगे, four five three, four six one, four six one, one का अपोजिट थ्री, फाइव का अपोजिट सिक्स, फोर का अपोजिट बचा क्या टू। अब पहचान करो, यहां पर टू आ गया, थ्री आ गया, अब टू आ गया, थ्री आ गया, तो फाइव और सिक्स में से ही आएगा, बाकी और कुछ नहीं आ सकता। या तो फाइव आएगा या सिक्स आएगा, है ना, या तो फाइव आएगा या सिक्स आएगा, बाकी कुछ नहीं आ सकता, ना तो फोर हो सकता ना वन हो सकता, तो ये तो हो जाएंगे गलत। अब इसकी पहचान कैसे करनी है, अब इसकी पहचान कैसे करनी है कि यहां पर टू के राइट हैंड पर क्या आएगा, बताओ। टू के राइट हैंड पर फाइव भी आ सकता है, सिक्स भी आ सकता है, क्योंकि ये बचे हुए हैं, ये बचे हुए हैं। आप इनमें से कौन से वाले को कहोगे कि फाइव राइट है या सिक्स राइट है? तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, जब थ्री ऊपर दिया है तो हम थ्री को ऊपर रखेंगे, इस डाइस के अकॉर्डिंग चलूंगा। कौन से डाइस के? इस वाले डाइस के अकॉर्डिंग चलूंगा। कैसे चलूंगा ध्यान से देखना। डाइस में रोटेशन, रोटेशन करना पड़ेगा किस तरीके से, थ्री को ऊपर पहुंचाना है तो तीन ऊपर वाले कॉलम में चला जाएगा और ये फोर उतर कर नीचे आ जाएगा इस वाले में, और ये जो फाइव था ये इधर वाले में आ जाएगा, कुछ ऐसे। उधर भी थ्री ऊपर है और टू नीचे की तरफ है। अब बनाऊंगा ओपन डाइस, अब बनाऊंगा मैं ओपन डाइस, एक कॉलम, दूसरा कॉलम, तीसरा कॉलम। ओपन डाइस बनाया, पहचान करो क्या चीजें आ सकती हैं। थ्री को ऊपर रख लेना, बस थ्री को ऊपर रख लेना और नीचे रख लेना भैया थ्री का अपोजिट। थ्री का अपोजिट वन था यहां के अकॉर्डिंग। यहां मैं देख पा रहा हूं इधर फाइव है और फाइव के राइट हैंड पर तुरंत फोर है। फिर आप देखोगे फाइव का अपोजिट सिक्स है बेटा, और आगे देखोगे तो फोर का अपोजिट क्या है, टू है। इसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हो अगर थ्री ऊपर है तो टू के राइट हैंड पर क्या होगा, थ्री ऊपर है तो टू के राइट हैंड पर खाली है, ये वाला फाइव घूमकर पहुंच जाएगा, ये वाला फाइव घूमकर पहुंच जाएगा। Option number C, option number C बिल्कुल राइट होगा। पहचान करनी होती है, जब वहां थ्री ऊपर दिया है तो इसमें थ्री ऊपर बनाऊंगा, और जब मैंने थ्री ऊपर बनाया तो फाइव के राइट हैंड पर फोर आया, ये थ्री ऊपर गया, ये फोर इधर गया, फाइव इधर आया, ये बन गई कंडीशन। तो यहां फाइव के राइट हैंड पर फोर बन रहा है बेटा, फाइव के राइट हैंड पर फोर, फाइव का अपोजिट सिक्स है, फोर का अपोजिट टू है, तो टू के राइट हैंड पर क्या होगा, ये वाला फाइव घूमकर आ जाएगा, ये वाला फाइव इधर घूमकर आ जाएगा। Option number C, option number C. Next, अगला क्वेश्चन इसी पैटर्न पर आधारित, बिल्कुल सेम, बिल्कुल सेम है। यहां पूछा गया है यहां पर क्या आएगा, दोनों डाइस को कंपेयर करो, अपोजिट निकाल लो, इधर फोर है इधर भी फोर है, डाइस को रोटेट करके पहले तो अपोजिट निकाल लो, ऐसा कर सकते हो, है ना। तो फोर सिक्स वन आएगा, फोर सिक्स वन, इधर से चलूंगा फोर थ्री टू, वन का अपोजिट टू, सिक्स का अपोजिट थ्री, फोर का अपोजिट फाइव। तो एक बात याद रखना, फोर और थ्री के जो पड़ोसी है ना, फोर का पड़ोसी, फोर का, फोर और थ्री का अपोजिट जो है फाइव है और थ्री का अपोजिट सिक्स है, तो ना तो फाइव हो सकता ना सिक्स हो सकता, वन और टू में से होगा जो भी होगा, वन और टू में से होगा, ना तो फाइव हो सकता ना सिक्स हो सकता, वन और टू में से आपको पहचान करनी है कि कौन सा होगा, ठीक है। फोर ऊपर है तो ओपन डाइस बनाओ जिसमें फोर ऊपर आए, ओपन डाइस बनाओ जिसमें फोर ऊपर आए। ओपन डाइस की सिचुएशन, फोर को ऊपर रख दीजिए और फोर का अपोजिट क्या आ रहा है, फाइव नीचे आ जाएगा अपने आप ही। अब इसमें थ्री दिया है तो मैं इसमें फोर ऊपर कहां बना सकता हूं, देखो फोर इसमें बना सकता हूं, मैं फोर को ऊपर इस डाइस को लेकर चलूंगा, इस डाइस को लेकर चलूंगा, तो ध्यान से देखना, फोर को ऊपर लेकर जाओगे चला गया, थ्री नीचे उतर कर आ जाएगा राइट साइड में, टू इधर आ जाएगा, तो टू के राइट हैंड पर थ्री है, टू के राइट हैंड पर थ्री, तो टू के राइट हैंड पर थ्री यहां लिख दूंगा। टू का अपोजिट क्या है बेटा, वन है, थ्री का अपोजिट क्या है, सिक्स है। उसने पूछा है कि थ्री के राइट हैंड पर क्या आएगा, थ्री के राइट हैंड पर क्या आ रहा है, यहां से देख सकते हो थ्री के राइट हैंड पर वन आ रहा है। Option number C, option number C बिल्कुल सही जवाब होगा, वन। ठीक है, नेक्स्ट।
अब की बार दो दो चीजें गायब हैं, दो चीजें गायब हैं, तो अब थोड़ा क्वेश्चन कठिन सा हो जाता है कि अब कैसे किया जाए, है। लेकिन ये सबसे ही आसान है, ये सबसे आसान है। क्यों है सबसे आसान? दोनों को आपस में कंपेयर करोगे, क्या चीज कॉमन नजर आ रही है? ए और सी इसमें भी है, ए और सी इसमें भी है, तो डी का अपोजिट क्या आया भैया? एफ। अगर डी का अपोजिट एफ है तो वो डी के पास में नहीं हो सकता किसी भी हालत में। ए सी ए सी, तो डी का अपोजिट अगर एफ आया, डी का अपोजिट एफ आया है तो वो इसके पास में किसी भी हालत में नहीं आ सकता। एफ इसमें दिया है तो ये आपका आंसर नहीं होगा, एफ यहां पर दिया है तो ये आपका आंसर नहीं होगा, एफ यहां पर दिया है तो ये इसका आंसर नहीं होगा, क्योंकि डी का अपोजिट एफ है वो उसका एडजेसेंट संलग्न नहीं हो सकता, पड़ोसी नहीं हो सकता। ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट होगा, फर्स्ट आपका राइट होगा। नेक्स्ट, यहां दो चीजें गायब हैं, पहचानो क्या आंसर होगा। फाइव के पड़ोस में क्या क्या चीज हो सकती है, उसने ये पूछा है। तो दोनों को कंपेयर कर लो, इसमें सिक्स दिया है सिक्स टू फोर करूंगा, इसमें सिक्स दिया है सिक्स थ्री वन करूंगा, तो six two four six three one, six का अपोजिट हो गया फाइव, तो फाइव के पास में सिक्स नहीं आ सकता, फाइव के पास में सिक्स नहीं आ सकता, ये ऑप्शन तो गलत हो जाएगा। वो कह रहा है ए और बी के स्थान पर क्रमशः कौन कौन से अंक आएंगे। भाई थ्री टू भी आ सकता है, वन फोर भी आ सकता है और थ्री फोर भी आ सकता है। पहचानना आपको है। ये क्वेश्चन है थोड़ा सा कठिन, थोड़ा सा कठिन क्यों है? इसमें फाइव दिया है, मेरी बात सुनना, आपने फाइव का अपोजिट निकाला बेटा, क्या आया? सिक्स आया। तो आप बड़ी आसानी से एक चीज देख सकते हो, अगर फाइव इधर है तो इधर पीछे जो छिपा होगा वो कितना छिपा होगा मुझे ये बताओ। अगर फाइव इधर की तरफ है, फाइव इधर की तरफ है तो इधर की तरफ क्या छिपा होगा? सिक्स, सिक्स छिपा होगा ना। तो मैं इस डाइस को इस वाले कोने से देखना चाहूंगा, इस वाले कोने से। हमेशा याद रखना डाइस के किसी भी कोने से आपको हमेशा तीन सतह नजर आएंगी। तो मैं इस कोने से देखना चाह रहा हूं, तो इस कोने पर अगर मैं देखना चाहूंगा तो मुझे जो है ना फिर ये वाला सिक्स ऊपर नजर आएगा, सिक्स। इस वाले कोने से देखूंगा सिक्स नजर आएगा, ए इधर और बी इधर, इसका अर्थ है ए और बी ये ऐसे नजर आएंगे, ए और बी, ए और बी ऐसे नजर आएंगे। सिक्स ऊपर है तो वन के राइट हैंड पर थ्री है, देखो सिक्स ऊपर है, वन के राइट हैंड पर थ्री है। ओपन डाइस तुरंत बनाओ, ओपन डाइस बनाओगे यहां पर।
सिक्स सिक्स ऊपर है, सिक्स का अपोजिट क्या था, फाइव नीचे रहेगा, और यहां हम देख पा रहे हैं वन के राइट हैंड पर थ्री है, तो यहां पर मैं लिख दूंगा वन के राइट हैंड पर थ्री। और वन का अपोजिट क्या था बेटा, फोर था, थ्री का अपोजिट क्या था, टू था। इसमें से देखकर वन का अपोजिट फोर, थ्री का अपोजिट टू है, तो क्या थ्री और टू पॉसिबल हो सकते हैं? थ्री और टू तो एक दूसरे के दुश्मन थे, नहीं पॉसिबल हो सकते, ऐसा भी कर सकते थे, ठीक है। वन और फोर एक दूसरे के अपोजिट थे, ये भी पॉसिबल नहीं होगा, ऑप्शन बचेगा थ्री और फोर। अब ये तो और ज्यादा आसान हो गया, क्यों? वन और फोर अपोजिट थे, ये शुरुआत में ही हो गया, घुमाने की भी आवश्यकता ना पड़ी, क्योंकि वन और फोर पास में नहीं आ सकते, है ना। टू और थ्री अपोजिट थे, टू और थ्री एक साथ नहीं आ सकते, तो बचा क्या, ओनली थ्री एंड फोर बचा, ओनली थ्री एंड फोर, थ्री और फोर केवल यही बचा है। रोकना ऊपर कौन है? तैतालीस को घुमाकर देखना, फोर्टी थ्री, क्यों तैतालीस इतनी पीछे चले गए? अब बेटा एक बार कोशिश करके देखना, बहुत आराम आराम से, बिल्कुल आराम आराम से समझा रहा हूं इसी वजह से, क्योंकि ये टाइप थोड़ी सी परेशान करने वाली टाइप है। चेक करो, इसमें टू ए और बी दिया है, और देखो यहां पर भी टू है, तो मैं टू को ऊपर पहुंचाना चाहूंगा उधर वाले हिस्से पर। तो आप क्या करोगे, पहले तो अपोजिट चेक कर लेना दोनों डाइस को देखकर। दोनों डाइस में फाइव दिया है, फाइव थ्री फोर और five five two one, five five three four, five two और वन। फाइव का अपोजिट बचेगा क्या, सिक्स बचेगा। वहां आप देख पा रहे हो टू है और इसमें भी टू है, तो मैं इन दोनों को एक जैसा बना लूंगा। एक जैसा कैसे बनाऊंगा, एक जैसा ध्यान से सुनना। मैं इन दोनों डाइस को एक जैसा बनाना चाहूंगा कुछ इस तरीके से, जिसमें टू ऊपर चला जाए दोनों में ही। ध्यान से सुनना, अगर मुझे टू को ऊपर पहुंचाना है, अगर मुझे टू को ऊपर पहुंचाना है तो टू मैं ऊपर पहुंचा सकता हूं बड़ी आसानी से यहां पर, ठीक। मैं टू को ऊपर पहुंचाऊंगा तो फाइव नीचे आ जाएगा और ये वाला वन इधर चला जाएगा। इसमें मैं टू को ऊपर पहुंचाना चाह रहा हूं तो टू इधर पहुंच जाएगा, तो ये वाला ए उतर कर नीचे आ जाएगा इधर की तरफ और बी आ जाएगा इधर की तरफ। अब कंडीशन ए बी की नहीं बनी, बी और ए की कंडीशन बनी। उसने बोला था ए और बी के स्थान पर क्या आएंगे, ए और बी के स्थान पर क्या आएंगे, तो मैं क्या करूंगा, इन सभी ऑप्शनों को रिवर्स कर दूंगा सिक्स और थ्री, क्योंकि हमारा केस बन रहा है बी पहले और ए बाद में, तो मैं इनको पलटूंगा थ्री और फोर, मैं इनको चेंज कर दूंगा फोर और फाइव, मैं इनको चेंज कर दूंगा सिक्स और वन, इस तरीके से।
ठीक है। अब आप देखोगे यहां अगर टू ऊपर है तो फाइव के राइट हैंड पर वन है, फाइव के राइट हैंड पर वन, ओपन डाइस बनेगा। अब ओपन डाइस की शर्तें यहां पर रख दोगे। ऊपर की तरफ आपने क्या रखा है, दो, तो नीचे की तरफ क्या आएगा, अपोजिट निकाल चुके हो, दो का अपोजिट तीन है। इसमें देखोगे टू अगर ऊपर है तो फाइव के राइट हैंड पर वन है, फाइव के राइट हैंड पर तुरंत आप वन रख दोगे, फिर आप अपोजिट निकाल देना, है ना। फाइव, फाइव का अपोजिट सिक्स दिया है, यहां से उठाकर रख लूंगा। वन का अपोजिट फोर दिया है, यहां से उठाकर रख लूंगा। अब उसने बोला था अगर टू ऊपर है तो बी और ए की केस कैसे पॉसिबल होंगे। टू अगर ऊपर है तो फाइव वन बनेगा क्या, फाइव वन यहां नहीं बन रहा। वन सिक्स का केस पॉसिबल होगा, वन के राइट हैंड पर सिक्स, तो ये तो गलत हो जाएगा। सिक्स के राइट हैंड पर थ्री, सिक्स के राइट हैंड पर थ्री नहीं होगा, ये भी केस गलत। थ्री के राइट हैंड पर फोर, थ्री के राइट हैंड पर फोर, ये केस पॉसिबल नहीं होगा। फोर के राइट हैंड पर फाइव, फोर के राइट हैंड पर दोबारा से यहां से घूमकर फाइव पहुंच जाएगा। ओनली थर्ड वाला केस पॉसिबल होगा, ओनली थर्ड वाला केस जो है वो पॉसिबल होगा, थर्ड वाला केस केवल और केवल तीसरा। लास्ट टाइप बची है, इसके तीन क्वेश्चन हैं, ये यूपीएसआई के एग्जाम में पूछे गए थे, ये सबसे ही आसान सी टाइप है। उसने क्या दिया है, काला हरे के सन्निकट है, हरा पीले के विपरीत है, गुलाबी नीले के विपरीत है, लाल हरे के सन्निकट है। तो जो अपोजिट दिए हैं, देखो हरा पीले के विपरीत, तो आप क्या करोगे, हरा पीले के विपरीत है, हरा इसके विपरीत, पीले के विपरीत लिख दोगे, ठीक। गुलाबी नीले के विपरीत, गुलाबी गुलाबी किसके विपरीत, नीले के विपरीत, ठीक। दो कलर बचे वो आपस में अपोजिट होंगे। कौन कौन से बचे, एक तो लाल बचा है ना, लाल, और एक बचा है आपका कौन सा, हरा आ गया, काला बचा है, तो लाल और काले एक दूसरे के अपोजिट होंगे। ये कंडीशन बनकर आएगी। ओपन डाइस में जैसा आपका मन करे ऐसा रख देना, ओपन डाइस में जैसा आपका मन करे रख देना। थोड़ा सा बड़ा बनाता हूं क्योंकि सबका अपोजिट आपका आ चुका है, सभी का अपोजिट आ चुका है। तो आप क्या करोगे, जैसे कि मान लो मैं यहां पर लाल रख रहा हूं, लाल, ठीक है, लाल का अपोजिट क्या आया हमारा, काला। काले को यहां रखूंगा एक छोड़कर, है ना, और फिर दूसरा कोई भी रख लो, हरा रख लो, पीला रख लो। हरा यहां रख दिया तो पीला पहुंच जाएगा यहां पर, एक छोड़कर एक। और ऊपर वाले केस पर मैं पूरे पर ही रख रहा हूं, देखो पूरे पर रख रहा हूं जिससे कि आपको पता चल जाए, क्योंकि इसके पास में ये कहीं पर भी हो सकता है। पूरे पर रखो चाहे बीच में रख लीजिए, आपकी मर्जी है, ठीक है ना। यहां रख लो, कोई दिक्कत नहीं है, यहां पर रख लो और यहां पर रख लो। दो बचे थे, कौन कौन से, एक तो गुलाबी और नीला। गुलाबी यहां पर आ जाएगा और नीला यहां पर। जैसे क्वेश्चन में बोला ऐसे हमने इनको बनाया।
काला नीले और हरे के बीच में है, काला नीले और हरे के बीच में, नीले और हरे के बीच में नहीं आ सकता काला, नीले और हरे के बीच में नहीं आ सकता, गलत हो गया। काला लाल के सन्निकट है, काला लाल के सन्निकट हो नहीं सकता क्योंकि काला और लाल एक दूसरे का अपोजिट है, ये पास में नहीं हो सकते। हरा काले और लाल के बीच में है, हरा जो है लाल और काले के बीच में बिल्कुल फिक्स है, बिल्कुल फिक्स है, दोनों के बीच में है, लाल और काले के बीच में है, बिल्कुल फिक्स। पीला हरे और गुलाबी के बीच में है, पीला हरे और गुलाबी, हरे और गुलाबी तो जुड़े हुए थे, है ना, उनके बीच में नहीं आ सकता पीला, ये भी गलत, ये भी गलत। केवल और केवल सी वाला राइट होगा, केवल और केवल सी वाला। ऐसा ही क्वेश्चन है अगला वाला। बैंगनी के विपरीत नारंगी है, धूसर के विपरीत काला है, जामुनी के विपरीत नीला है। तो सब कुछ दिया हुआ है, आप बड़ी आसानी से ओपन डाइस में इन सभी चीजों को रख सकते हो, है ना। यहां पर बिल्कुल रखे जा सकते हैं सभी के सभी। एक दो, सॉरी थोड़ा बड़ा बना लो, एक दो तीन और चार। उसने बोला था बैंगनी के विपरीत नारंगी है, बैंगनी के विपरीत नारंगी, तो बैंगनी को जब आप इसमें रखोगे, बैंगनी के विपरीत कौन है? नारंगी। नारंगी एक छोड़कर आएगा, नारंगी एक कॉलम छोड़कर आएगा। ऊपर वाले में भी एक रख लेना और नीचे वाले में भी एक रख लेना। फिर कह रहा था धूसर के विपरीत काला है, कहीं रख लो जहां आपका मन करे। धूसर के विपरीत क्या है? काला, जहां भी आपका मन करे वहां रखना, पर रखना अपोजिट में ही। जामुनी के विपरीत नीला है, जामुनी के विपरीत नीला है, जामुनी के विपरीत क्या है? नीला, नीला। ठीक है, पहचानो। कह रहा है कौन सा निश्चित रूप से असत्य है। असत्य का अर्थ क्या होता है? असत्य का अर्थ होता है गलत। तैतालीस वाले को रुक जाओ, अभी समझा रहा हूं। तैतालीस वाले को बार बार एक ही कमेंट करे जा रहे हो, तैतालीस तैतालीस करा दूंगा, रुक जाओ, ठीक है, हौसला रखो। असत्य यानी कि गलत कौन सा है? गलत, गलत वाला पूछा है उसने। जामुनी काले और धूसर के सन्निकट नहीं है। जामुनी, देखो जामुनी काले के भी सन्निकट हो सकती है और धूसर के भी सन्निकट हो सकती है, ये तो हो सकती है, और ये कह रहा है सन्निकट नहीं है, इसका अर्थ है ये गलत बोल रहा है, ये गलत बोल रहा है, इसका अर्थ है ये गलत हो गया फर्स्ट वाला। नीला जामुनी के सन्निकट नहीं है, नीला नीला जामुनी के सन्निकट हो ही नहीं सकता क्योंकि दोनों अपोजिट आ रहे हैं, दोनों अपोजिट आ रहे हैं, तो ये तो बिल्कुल सही बात बोली। नारंगी धूसर के सन्निकट है, नारंगी और धूसर पास पास में आएंगे, बिल्कुल सही बात है। काला नीले के सन्निकट है, काला नीले के, काला और नीला सन्निकट आ सकता है, मिल जाएंगी इनकी, है ना, आपस में सतह, बिल्कुल हो सकता है पास में।
कौन सा गलत था? फर्स्ट वाला गलत था, फर्स्ट वाला नहीं बन सकता किसी भी हालत में। होमवर्क वाला क्वेश्चन है आपके लिए इसी पैटर्न पर, इसका जवाब कमेंट बॉक्स में लिखोगे। होमवर्क का क्वेश्चन है, इसी तरीके से आप करोगे। चार के विपरीत दो, पांच के विपरीत तीन, एक के विपरीत छह, कौन सा निश्चित रूप से गलत है? गलत वाला पूछा है, कमेंट बॉक्स में आंसर देना है ना, चेक करूंगा कमेंट बॉक्स में। स्क्रीनशॉट लेना चाहो ले सकते हो। बाकी जो 43 के लिए बोल रहे हैं, 43 मैं दोबारा से एक बार और अवश्य बता दूंगा आपकी कंडीशन के अकॉर्डिंग। मैं मिटा रहा हूं सब कुछ और मैं दोबारा से इस क्वेश्चन को आपको बताने जा रहा हूं, ठीक है। चलो जी, जिनको दोबारा से देखना है वो देख सकते हैं। आप क्या करोगे, पहले निकालोगे अपोजिट, ध्यान से सुन लेना आप। अपोजिट निकालोगे four five three, four six one, opposite निकालोगे फोर फाइव और इधर थ्री, यहां फोर सिक्स वन, थ्री का अपोजिट वन, फाइव का अपोजिट सिक्स, तो फोर का अपोजिट बचा हुआ नंबर टू, ठीक है। अब अगर थ्री ऊपर है तो टू के राइट हैंड पर क्या आएगा, वो ये कहना चाह रहा है। तो मैं क्या करूंगा, इस डाइस के अकॉर्डिंग चलूंगा, इस डाइस के अकॉर्डिंग। और आप ये भी चीज देख सकते हो, अगर थ्री और टू दिया है, थ्री और टू दिया है, तो ना तो फोर आ सकता ना यहां वन आ सकता, ना तो फोर आंसर हो सकता ना वन आंसर, तो ये दो ऑप्शन तो गलत कर दूंगा। इस डाइस के अकॉर्डिंग चलूंगा, इस डाइस के अकॉर्डिंग कैसे चलूंगा ध्यान से देखना जरा। इस डाइस के अकॉर्डिंग चलूंगा, कैसे चलूंगा, थ्री ऊपर है ना तो थ्री को ऊपर बिठाऊंगा बेटा, थ्री को ऊपर लेकर गया अगले वाले फेस पर, फोर नीचे आ जाएगा उतर कर, ठीक है। ये वाला फाइव इधर आ जाएगा, ये वाला फाइव इधर आ जाएगा, ठीक है। तो उसमें थ्री ऊपर था, इसमें थ्री ऊपर बनाना, इसमें तो थ्री कॉमन है नहीं, इसको तो लेकर कर ही नहीं सकता। अब डाइस का ओपन डाइस बना दूंगा, कैसे बन जाएगा ओपन डाइस, इसकी सहायता से, क्योंकि हमको थ्री ऊपर रखना है तो थ्री को ऊपर रखा जाएगा। अपोजिट निकाला था, थ्री का अपोजिट वन आ रहा था, वन यहां पर आ जाएगा। अब थ्री ऊपर है तो फाइव के राइट हैंड पर फोर है भैया, थ्री ऊपर है तो फाइव के राइट हैंड पर जस्ट फोर है। आप अपोजिट यहां से उठा लाओगे, फाइव का अपोजिट क्या आ रहा है, फाइव का अपोजिट सिक्स आ रहा है, यहां पर सिक्स रख दूंगा एक छोड़कर। फोर का अपोजिट कितना आ रहा था, टू आ रहा था, फोर का अपोजिट एक छोड़कर टू रख दूंगा। उसने बोला था अगर थ्री ऊपर है तो टू के राइट हैंड पर क्या होगा, अगर थ्री ऊपर है तो टू के राइट हैंड पर कुछ नहीं है, खाली बचा, तो इसका अर्थ है ये वाला फाइव घूमकर आएगा, ये वाला फाइव घूमकर आएगा। राइट हैंड पर बोला है, लेफ्ट में सिक्स नहीं होगा, सिक्स तो होगा नहीं क्योंकि सिक्स तो लेफ्ट हैंड पर है। टू के राइट में क्या होगा, क्योंकि ये वाला फाइव घूमकर जाएगा। चार दीवारें जो होती हैं वो इस प्रकार से होती हैं, ये दीवार, फिर ये दीवार, फिर ये वाली, फिर ये वाली, फिर दोबारा से घूमोगे तो यही चक्कर चलता रहेगा। तो यानी कि ये जो चार दीवारें हैं वो कमरे की चार दीवारें हैं, ऊपर छत नीचे फर्श, छत पर तीन है नीचे फर्श पर एक है। टू, टू के राइट हैंड पर क्या आएगा, क्योंकि टू लास्ट वाली दीवार पर, अगर इधर वाली दीवार पर टू लिखा हुआ है तो इधर वाली पर दोबारा से घूम के फाइव ही आएगा ऐसे।
जब चलोगे तो ये वाला फाइव घूमकर यहां पर आएगा, तो फाइव वाला ऑप्शन राइट होगा, सिक्स इसलिए नहीं होगा, ठीक है ना। कोशिश करना, कोशिश करना सॉल्व करने की सभी चीजों को, और जो होमवर्क का क्वेश्चन दिया है उसको अच्छे से कर लेना, आंसर कमेंट बॉक्स में लिख देना। चैप्टर में जो टाइप हो सकती थी, जो टाइप क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता था, मैंने इन 50 क्वेश्चनों में पूरी डाइस चैप्टर को फिनिश कर दिया है। कल आपका रहेगा सैटरडे स्पेशल, आप जानते हो, तो सैटरडे स्पेशल में आपके 55 क्वेश्चन होते हैं, वो आपको करने हैं। बाकी मंडे से हम नेक्स्ट चैप्टर लेकर चलेंगे। तो तब तक के लिए सभी को मेरी तरफ से भैया नमस्कार है, धन्यवाद, टाटा, बाय बाय।